नमस्कार एंड जय हिंद दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त प्रमोद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं defence wallah के अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे। I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे, अगर मैं बात करूं, आज हम बात करने वाले हैं set theory की। अगर मैं set theory की बात करता हूं तो सीडीएस के एग्जामिनेशन में अगर मैं बात करूं तो उतना खासा वेटेज नहीं है। आपने अगर परसेंटेज पढ़ा है और परसेंटेज में आपने वेन डायग्राम के क्वेश्चन लगाए हैं तो set theory में आपको ज्यादा कुछ नहीं सीखना है, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो बहुत ज्यादा वेटेज नहीं है। हाँ ठीक है, आते हैं एक दो क्वेश्चन तो you can do it, ठीक है ना। तो आज हम करने क्या वाले हैं, आज हम set theory पढ़ेंगे, ठीक है। Set theory क्या क्या होती है, इसके बारे में क्या क्या चीजें, क्या क्या ऑपरेशंस हैं, किस तरह के क्वेश्चन हमारे एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं, उनकी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, ठीक है। तो भैया चलिए शुरू करते हैं। भाई ध्यान देना, टॉपिक्स टू बी कवर्ड की बात करेंगे तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट, मतलब बेसिक अंडरस्टैंडिंग जानेंगे कि set theory की है क्या, फिर जो क्वेश्चन है उनको हम क्या करेंगे यहाँ पर करने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज तो मैं आपसे ही पूछना चाहूंगा, set theory की मैं बात करता हूं, ठीक है ना। तो सेट क्या होता है ये सारी चीजें जाननी है। तो क्या लिखा हुआ है, set theory is a branch of mathematical logic where we learn sets and their properties. A set of collection of objects or group of objects. The objects are often called elements or a member of a set. For example, a group of players in a cricket team is a set. भाई आप ऐसे ले सकते हो, ठीक है ना, set of a students, set of girls. भैया देखो एक हिसाब से क्या बोलते हैं, ग्रुप बांध के चलिए सब। सपोज मैं क्या करता हूं, मैं क्या करता हूं, सेट ऑफ वॉवल्स। मैं अगर इंग्लिश की बात करता हूं तो इंग्लिश में मैं क्या करता हूं, अल्फाबेट्स को लेता हूं। तो अल्फाबेट्स को हम दो तरह से यहाँ पे क्या करते हैं, बाइफर्केट करते हैं। एक तो मेरे पास क्या होता है भाई, <laughs> वॉवल्स, और दूसरे कॉन्सोनेंट। तो यहां पर अगर मैं क्या करूं, सारे वॉवल्स को एक साथ ले लूं तो वो क्या कहलाएगा, सेट ऑफ the vowel, ठीक है ना। वो क्या कहलाएगा, set of the vowel, A E I O U. उनको हमने एक ग्रुप में कर लिया तो वो क्या कहलाया, एक सेट कहलाया, ठीक है। और वहां पे जो ए ई आई ओ यू है वो क्या है, सेट के एलिमेंट्स हैं। बात समझ में आएगी नहीं? इसी तरह मैं क्या करता हूं, कॉन्सोनेंट्स ले लेता हूं, तो कॉन्सोनेंट्स के ग्रुप बना लूंगा। तो कॉन्सोनेंट्स के जब मैं ग्रुप बना लूंगा तो वहां पे बी सी एफ जी जो भी सारी चीजें हैं ये सब क्या हो जाएंगे, एलिमेंट्स हो जाएंगे। किसके, उस पर्टिकुलर सेट के हो जाएंगे। या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं, कलर्स का सेट ले सकते हो, गार्डन्स का सेट ले सकते हो, अलग अलग तरह की चीजों का सेट ले सकते हो। सपोज आपके पास बॉक्स है, मतलब आप छोटे थे जब आप नाइन टेंथ क्लास में थे तो आप लोग बॉक्स रखते थे, हम भी रखते थे। तो वहां पे मेरे पास एक ज्योमेट्री का बॉक्स होता था जिसमें मेरे पास स्केल होती थी, प्रकार होता था, कंपास होता था, सारी चीजें होती थी। वो भी कर सकते हो, वो भी वो भी एक तरह का सेट हो गया, ठीक है ना। तो सेट क्या है भाई, सिंपल ही चीज है, कलेक्शन ऑफ थिंग्स, ठीक है, आप ऐसा बोल सकते हैं कलेक्शन ऑफ थिंग्स, ठीक है ना। बहुत सारी चीजों को एक साथ कलेक्ट कर लेना, फिर उसको हम क्या बना लेना, उसको क्या देना, सेट, ठीक है ना। बात समझ में आएगी। जैसे हमारे पास नेचुरल नंबर्स, हम उनको लिखते जा रहे हैं, ठीक है ना। तो हम लिखेंगे तो एक से लेके इन्फिनिटी तक ये सारे नंबर्स हैं, तो उनको एक ग्रुप में कंसीडर कर लिया और उसको हमने क्या बोल दिया, सेट ऑफ नेचुरल नंबर। इसी तरह मेरे पास इंटीजर्स होते हैं, इसी तरह मेरे पास होल नंबर्स होते हैं, तो अलग हर चीज का सेट हो जाता है।
ठीक है ना, क्लियर हुई बात। As we already learn in the introduction, set is a well defined collection of objects और पीपल। मैंने भी बताया वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स, वही, वही बहुत सारी चीजों का या कलेक्शन का को ही हम क्या कहते हैं, set. As we already learn in the introduction, set is a well defined collection of objects और people. Set can be related to many real life example such that number of rivers in India, number of colors in the rainbow, etcetera etcetera etcetera. ठीक है ना। तो अब देखो यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये मेरे पास क्या है, ए लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। यहां पर ये एक दो तीन चार का सेट है। ए जो है ये चार संख्याओं का सेट है, वो संख्याएं कौन कौन सी है, वन टू थ्री फोर। तो भैया सेट को रिप्रेजेंट करने के ना दो फॉर्मेट होते हैं, एक तो ये फॉर्मेट है, एक ये मेरे पास फॉर्मेट है। ये रोस्टर फॉर्मेट कहलाता है, ये सेट बिल्डर फॉर्मेट कहलाता है, ठीक है ना। तो आपको पढ़ना आना चाहिए। जैसे ये लिखा हुआ है A is equals to X, इस, इस डॉट को बोलते हैं X such that X and X is less than five and X belongs, ये किसका साइन है, ये बिलोंग का है, तो X belongs to N, N stands for natural number, ठीक है ना। कुछ वेल डिफाइंड हमारे पास टर्म्स होते हैं जो दिए देते हैं, जैसे एन जो होगा वो अगर हमें कंसिडर करना होगा तो it is always consider at a set of a natural number, ठीक है ना। आगे चल के इसके बारे में हम बात करेंगे। तो आप जितनी भी चीजें देखते हैं, जितनी भी सारी चीजें ऑब्जर्व करते हैं, मोस्टली अगर आप उसे कलेक्ट करके ऑब्जर्व करते हैं तो वो एक हिसाब से सेट होता है, और ईच जो उसमें मेंबर होता है वो उसका क्या होता है, एलिमेंट होता है, ठीक है ना, क्लियर। तो अगर मैं यहां पर ऐसे बोल सकता हूँ, जैसे पीडब्ल्यू है physics wallah, अगर मैं यहाँ पे बोलूँ अलग अलग ग्रुप्स होंगे, अलग अलग टीम्स होंगी, तो अलग अलग टीम्स को हम सेट की तरह कंसीडर कर सकते हैं। जैसे फैकल्टी टीम्स में आ गए, ठीक है ना, तो वहां पे सारे फैकल्टी एक सेट में आ गए, ठीक है ना। अब वहां पे भी हम क्या कर सकते हैं, बाइफर्केट कर सकते हैं। अब देखो बात को समझो, मैं क्या बताना चाह रहा हूं। सपोज पीडब्ल्यू में बहुत सारे टीचर हैं, ठीक है ना, तो सारे टीचर्स का जो ग्रुप होगा वो क्या कहलाएगा, वो एक मेरे पास सेट कहलाया, उसे हमने यूनिवर्सल सेट बोल दिया, वो एक सेट है। उसमें मेरे पास कुछ बंदे या फिजिक्स भी पढ़ा रहे होंगे, कुछ मैथ्स पढ़ा रहे होंगे, कुछ इंग्लिश पढ़ा रहे होंगे, कुछ और भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे होंगे। तो अब वहां पे भी अलग अलग सेट बन गए, ठीक है ना। अब इनके बारे में हम बात करेंगे, बात समझ में आ रही है नहीं? तो सेट इज एवरीवेयर, अगर आप देखना चाहो तो हर जगह आप देख सकते हो, ठीक है ना। कभी कभी आप क्या कहते हो, <laughs> मेले मेला घूमने जाते हो तो वहां पे अलग अलग स्टॉल्स लगे होते हैं। आप देखिएगा एक तरफ केवल बैंगल्स, केवल चूड़ियों की दुकान लगी होती है, एक तरफ क्या लगी होती है, केवल खिलौने की दुकान लगी होती है, एक तरफ केवल झूले लगे होते हैं, ठीक है ना, एक तरफ केवल क्या लगे होते हैं, झूले। तो आप क्या बोल सकते हो, वो जो मेरे पास, वो जो मेरे पास मेला है वो एक यूनिवर्सल है और उसमें बहुत सारे छोटे छोटे सेट्स हैं। समझ में आ रही कि नहीं आ रही, ठीक है ना। तो यहाँ पे ग्रुप्स ऑफ झूला, ग्रुप्स ऑफ बैंगल्स, अलग अलग शॉप्स है ना, वहां पे तक की शॉप होंगी, ठीक है ना। तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं, आप अपनी डेली लाइफ में देखेंगे तो बहुत सारी जगह आप इसे ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है ना। आप <laughs> कहीं ट्रैवल करने जा रहे हो तो अलग अलग ग्रुप्स बन के आते हैं, कुछ कुछ लड़कियां केवल जाती हैं ग्रुप में, कुछ लड़के जाते हैं, कुछ ऐसे ग्रुप्स होते हैं जिसमें लड़के और लड़कियां भी होती हैं, तो उनको भी हम सेट कंसीडर कर सकते हैं और उसमें वो जो बंदे हैं वो उसके क्या हैं, एलिमेंट्स हैं।
बात समझ में आएगी नहीं? I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो it is all about the observation, ठीक है ना, it is all about the observation, ठीक है ना। ये चीजें केवल समझने के लिए हैं, इनसे हम क्वेश्चन का हमारा कोई लेना देना नहीं है, बस हमें ये पता चल जाता है कि सेट होता क्या है, ठीक है ना, सेट के एलिमेंट होते क्या हैं, ठीक है। बात क्लियर हुई? I hope इतनी बात क्लियर हुई होगी, ठीक है ना। अब रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट, ठीक है ना, सेट को हम दो तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, मैंने अभी बताया था आपको। एक होता है मेरे पास रोस्टर फॉर्म और टेबुलर फॉर्म जिसे हम बोलते हैं, और दूसरा मेरे पास होता है सेट बिल्डर फॉर्मेट, ठीक है ना, सेट बिल्डर फॉर्मेट। जैसे ये लिखा हुआ है, in a roster form all the elements of the set are listed separated by commas and enclosed between curly brackets, ठीक है ना। आपने देखा होगा यहां पर दे रखा है, एग्जांपल देख लो क्या लिखा, if set represent all the leap years between the 1995 and 2015 then it would be described using roster form. देखो ऐसे लिखा हुआ है 1996 2000, आप ऐसे बोल सकते हो। सपोज <laughs> आप कोई सेट ले लेते हैं, जैसे मैंने ले लिया, आ, मेरे को एनिमल्स का सेट लेना है, पांच एनिमल्स लेने हैं मेरे को, तो मैंने ले लिया क्या, काऊ, मैंने ले लिया डॉग, ठीक है, मैंने ले लिया एलिफेंट, है ना, मैंने ले लिया क्या और कौन सा होता है भैया, और हमको देखो हमको जानवर के नाम नहीं याद आ रहे हैं, <laughs> कुत्ता, गाय, भैंस, बफेलो, है ना, बफेलो मुझे याद आ रहा था लेकिन मेरे को स्पेलिंग नहीं याद आ रही थी तो मैंने बफेलो लिख दिया, ठीक है ना। मैंने पांच लेने हैं, काउ, डॉग, एलिमेंट, बफेलो, और हम क्या ले लेते हैं, चीता, है ना, चीता, ठीक है ना। तो ये मेरे पास क्या है, सेट ऑफ क्या है, सेट ऑफ फाइव एनिमल्स, ठीक है ना, आप ऐसे बोल सकते हो, ठीक है ना। मैंने एनिमल्स लिया है पर ये नहीं बोला है कि वो मेरे पास पालतू हैं या कि पालतू नहीं या जंगली हैं, ऐसा नहीं, मैंने जस्ट ऐसे लिया है एग्जाम्पल के तौर पे। तो ये मेरे पास क्या हो गया, ये हमने इसको किसके अंदर रख दिया, एक ब्रैकेट, करली ब्रैकेट के अंदर रख दिया। तो ये मेरे पास क्या कहलाया, ये मेरे पास क्या कहलाया, क्या कहलाया, क्या कहलाया, ये ये मेरे पास कहलाया रोस्टर फॉर्म, ठीक है ना, जैसे यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है ना। अब ये तो रोस्टर फॉर्म की बारी है, तो roster form is the easiest form. और रोस्टर रोस्टर फॉर्म में ना आपको बहुत सारा डेटा रहता है, मतलब अगर मैं बात करूँ तो वहां पे बहुत सारा डेटा रहेगा, तो उसको मैनेज करने में थोड़ा सा वैसा होता है, गड़बड़ गड़बड़, ठीक है ना। तो उसी को बचाने के लिए, मतलब उसी को थोड़ा सा रिप्रेजेंट करने के लिए या डेटा को थोड़ा सा कंप्रेस करने के लिए हमने क्या किया, हमने ले लिया सेट बिल्डर फॉर्मेट, ठीक है ना। क्या ले लिया, सेट बिल्डर फॉर्मेट। अब ये सेट बिल्डर फॉर्मेट क्या होता है, जैसे लिखा हुआ है, अब मेरे पास लिखा है एक्स, देखो ये लिखा हुआ है, in a set builder form all the elements have a common property. Set builder form में सबकी प्रॉपर्टी क्या होती है, कॉमन होती है, ठीक है। This property is not applicable to the objects that do not belong to the set, ठीक है। Example, if set S all the elements which are even prime numbers that is represented as this. देखो अब देखो यहां पर, अब इवन प्राइम नंबर की बात हो रही है तो इवन प्राइम नंबर एक ही होता है जो कि होता है मेरे पास दो। तो अगर मैं इसको रोस्टर के फॉर्मेट में लिखूंगा, क्या लिखा है, the set S has all elements which has even prime number, तो भैया एस बराबर ये होगा, ठीक है ना। ये रोस्टर फॉर्मेट में है, इसमें है रोस्टर में है, ठीक है ना। लेकिन अगर इसको मैं सेट सेट बिल्डर फॉर्मेट में बात करूंगा तो ये एस बराबर क्या है, x such that x is an even prime number, ठीक है ना, क्लियर। ये इसको हमने इस तरह से लिख दिया। अब ऐसे में बोलता क्या, मेरे पास क्या है, मैं बोलता <laughs> मेरे पास एस होता द सेट एस, अगर मैं बोलता set S belongs to all even numbers, क्या बोलता मैं, ऑल इवन नंबर्स। जब मैं इवन नंबर्स बोलता तो यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाता भाई, देखो सिंपल ही चीज है, इसको मैं लिखता तो दो चार छः आठ दस dot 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 dot, बहुत ज्यादा है ना। तो यहां पर हम क्या लिख सकते थे, S such that x is an even number, ठीक है ना। तो इस तरह से हम इसको लिख पाते हैं, ठीक है ना। देखो ये जो मेरे पास है इसको हम सच दैट बोलते हैं, और ये जो करली ब्रैकेट है इसको हम सेट ऑफ ऑल बोलते हैं, ठीक है ना। इतना ज्यादा नहीं जाना है डीप में, आराम से चीजों को समझो, क्वेश्चन आराम से बनेंगे, ठीक है ना। बस ऑब्जर्वेशन अच्छी होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। देखो अब कुछ रिप्रेजेंटेशंस हैं जो आ, मतलब <laughs> यूनिवर्सली सबके द्वारा एक्सेप्ट की गई हैं। जैसे एन है, ये जो सिंबल एन है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, represent the set of all natural number, that is all the positive integer. This can also be represented by plus, ठीक है ना, ध्यान देना, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ये मेरे पास क्या है, ये एग्जांपल है नौ। देखो वही सिंपल चीज है, नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, वन से लेके इन्फिनिटी तक जितने भी काउंटिंग नंबर्स हैं उनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल नंबर्स कहते हैं। अब हम बात करेंगे z। ये जो z है represent the set of all integers, जितने भी इंटीजर्स होते हैं उनको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, z से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। Positive and negative integers are denoted by plus z और माइनस जेड, ठीक है ना, यहाँ पे प्लस जेड होगा, ठीक है, क्लियर है, याद रखना। All prime, all all natural numbers are are क्या, इंटीजर्स, ठीक है ना, आर पॉजिटिव इंटीजर्स। आपने डेफिनेशन पढ़ी होगी इंटीजर की, तो इंटीजर को हम तीन तरह से बाइफर्केट करते हैं। मेरे पास क्या होता है, एक पॉजिटिव, एक मेरे पास होता है नेगेटिव और एक मेरे पास होता है न्यूट्रल। तो जो भी the set of all positive integers is said to be natural number, तो दैट्स वाई हम एन को एन तो कहेंगे, इससे रिप्रेजेंट करेंगे ही करेंगे, एज वेल आप इसे जेड प्लस से भी क्या कर सकते हो, रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है, क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं। ये है मेरे पास Q, Q represent the set of rational numbers. Q जो है उसे हम क्या करते हैं, किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, रेशनल नंबर के सेट के रूप में रिप्रेजेंट करेंगे। The symbol is derived from the word quotient, it is defined as the quotient of two integers without non-zero denominators. Positive and negative rational numbers are denoted by Q पे प्लस और Q पे माइनस रिस्पेक्टिवली, ठीक है। अब R की मैं बात करूंगा, R मेरे को क्या रिप्रेजेंट करता है, represent the real numbers, that is all the numbers located on the number line. <coughs> Positive and negative real numbers are denoted by R plus and R minus, ठीक है, क्लियर है। तो ये जनरल सी बात ही, ये आपको पता है तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो पता चल गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
अब टाइप्स ऑफ सेट की बात करेंगे तो हमारे पास कई तरह के सेट होते हैं, ठीक है ना, बहुत तरह के हमारे पास सेट होते हैं, ठीक है ना। बहुत ज्यादा इन <laughs> डीप में नहीं जाना है, ठीक है ना, हमसे डेफिनेशन रेयरली ही पूछती है, पूछी जाती है, या फिर हमने रेयरली इससे क्वेश्चन बनते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, the sets are further categorized into different types based on element, types of elements and these different types of set basis set theory, ठीक है ना, इन्हीं पे क्या है, Set Theory बेस है। फाइनाइट सेट क्या होगा, मेरे पास देखो सेट कौन कौन सा है, पहला मेरे पास फाइनाइट, दूसरा मेरे पास इनफाइनाइट, तीसरा मेरे पास एम्प्टी, फोर्थ है मेरे पास सिंगलटन, फिफ्थ है मेरे पास इक्वल, सिक्स्थ है मेरे पास इक्विवेलेंट सेट, फिर है मेरे पास पावर सेट, फिर मेरे पास है यूनिवर्सल सेट, और फिर मेरे पास है क्या, सबसेट, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ, फाइनाइट सेट क्या होता है भाई, देखो फाइनाइट सेट यहाँ पे क्या है, इसको अभी हम अलग अलग तरीके से भी देखेंगे कि कौन सा सेट क्या होता है, क्या चीज हो सकती है। तो फाइनाइट सेट क्या होता है, the number of elements is finite, ऐसे सेट जिसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या हो, फाइनाइट हो। इनफाइनाइट जिसके फाइनाइट नहीं है यानी इनफाइनाइट हो। एम्प्टी सेट जिसमें कोई भी एलिमेंट ना हो। एम्प्टी सेट को हम नल सेट भी कहते हैं, ठीक है ना, मतलब एम्प्टी सेट ये हो, इस तरह से हमें दिखेगा, इसके अंदर कुछ नहीं है, it is also known as null set, ठीक है। Singleton set, it has only one element. Singleton set जो होता है उसमें केवल एक एलिमेंट होता है। Equal sets, two sets are equal if they have same element, ठीक है ना, दो सेट कब बराबर होंगे, जब दोनों में एलिमेंट सेम होंगे, अभी मैं बताऊंगा इसके बारे में। इक्विवेलेंट सेट क्या होते हैं, two sets are equivalent if they have same number of elements, मतलब कहने का मतलब क्या है, दो सेट्स क्या होंगे, इक्विवेलेंट्स कब होंगे, जब उनके कार्डिनल नंबर क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है ना, क्या होंगे, कार्डिनल नंबर। अभी कार्डिनल नंबर क्या होता है, ठीक है ना, उसमें जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं उनको काउंट कर लो, वही मेरे पास क्या कहलाएगा, कार्डिनल नंबर कहलाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे क्या, power set, a set of every possible subset is said to be power set. Universal set क्या है, any set that contains all the sets under consideration is said to be universal set. फिर मेरे पास आता है subset, when all the elements of set A belongs to set B then A is subset of B. अब देखो यहां पर क्या है, अभी मैंने तुम्हें बताया था क्या, सपोज PW है, PW एक क्या है, बिग हमारे पास एक टेक कंपनी है, ठीक है ना। यहां पर क्या इमोशन बोल सकते हैं आप, इस इमोशन के अंदर क्या है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है ना। जैसे जैसे मेरे पास क्या हो गया, बिजनेस डिपार्टमेंट अलग हो गया, मेरे पास फैकल्टी का डिपार्टमेंट अलग हो गया, मेरे पास अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं। तो PW क्या है, यूनिवर्सल है, मतलब PW is a universal set. उसमें जो मेरे पास क्या है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं, वो उसके क्या कहलाए, उसके अंदर के सेट कहलाए, ठीक है ना। और वही उसके एक सबसेट होगा एक हिसाब से देखा जाए तो, ठीक है ना। यूनिवर्सल के जो सेट्स अंदर हुए वो उसके क्या हो गए, सबसेट। अब देखो क्या हो गया, सपोज मैंने फैकल्टी वाला उठा लिया डिपार्टमेंट, तो इस फैकल्टी वाले डिपार्टमेंट में जब हम गए तो वहां पे मेरे पास किस किस तरह के टीचर होंगे, मेरे पास मैथ्स के टीचर होंगे जैसे मैं, मेरे पास इंग्लिश के टीचर होंगे, मेरे पास जीएस के टीचर होंगे, मेरे पास फिजिक्स के होंगे, मेरे पास केमिस्ट्री के होंगे।
तो ये क्या सब क्या कहलाए भाई, ये सब क्या है, सब यूनिवर्सल सेट के अंदर है। यूनिवर्सल सेट के अंदर पहले एक सेट था जिसे हमने क्या बोला, फैकल्टी वाला सेट। उस सेट के अंदर अलग अलग डिपार्टमेंट के लोग थे। तो भाई ये जो फैकल्टी था इसके अंदर जो छोटे छोटे सेट्स थे या फिर छोटे छोटे ग्रुप्स थे वो क्या हो गए, इसके सबसेट हो गए। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो उसी तरह से चीजें हैं, ठीक है ना। When all the elements of set A belongs to set B then A is subset of B, ठीक है। क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखो नाम से ही करते हैं, ठीक है ना। अब यूनिवर्सल सेट क्या होता है, टाइप्स ऑफ सेट की बात ही कर रहे हैं हम, तो हम यहां पर सबसे पहले देखेंगे कि ये यूनिवर्सल सेट है क्या हमारे पास। देखो भैया, any set that contain all the sets under consideration, या फिर हम बोल सकते हैं ये किताबी ज्ञान है, इसको देखो, a set which contain elements of all the other set is called the universal set, ठीक है ना। ध्यान देना, जैसे सेट ए जो है उस वो क्या है, उसके एलिमेंट क्या क्या है मेरे पास, वन टू थ्री है मेरे पास, क्या है भाई, वन टू थ्री है। सेट बी है, इसके एलिमेंट्स मेरे पास क्या है, वन टू थ्री फोर है। और सेट सी जो है इसका एलिमेंट जो है वो मेरे पास कितना है, फोर फाइव सिक्स। तो यूनिवर्सल क्या होगा, इसमें देखो one two three four five six, देखो कभी भी सेट के अंदर रिपीटिशन नहीं होना चाहिए कोई भी नंबर का। तो यहां पर देखो इस यूनिवर्सल सेट में one two three four five six है, ठीक है ना। मतलब सेट ए के भी एलिमेंट है, सेट बी के भी एलिमेंट है और सेट सी के भी एलिमेंट है, ठीक है ना। अभी मैंने आपको यही चीज बताई थी, ठीक है ना भाई। कभी कभी क्या होता है, कुछ लोग कॉमन हो जाते हैं, ठीक है ना। सपोज कोई बंदा मैथ्स पढ़ा रहा है, वो मैथ्स भी पढ़ाता है और वो मैनेजमेंट का कुछ काम भी देखता है, तो वो इस वाले सेट में भी है, वो फैकल्टी के सेट में भी है और वो मैनेजमेंट के वाले के सेट में भी है, तो वो कॉमन है। लेकिन जब यूनिवर्सली देखा जाएगा वो दोनों बंदे तो एक ही है ना भाई। सपोज मैं हूं, मैं यहां पे मैथ्स पढ़ाता हूं और मैनेजमेंट का भी काम करता हूं मैं कुछ थोड़ा सा, ऐसा सोच सकते हैं हम। तो जब हम ऐसा सोचेंगे तो होगा क्या भाई, जब यूनिवर्सल काउंटिंग की बात आएगी तो भैया मुझे दो बार नहीं काउंट किया जाएगा, मुझे एक ही बार काउंट किया जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही भैया? अपन पढ़ा भी रहे हैं, अपन मैनेजमेंट का पार्ट भी देख रहे हैं ना, तो अपन दोनों जगह हैं। बात समझ में आई कि नहीं? अपन दोनों जगह हैं, ठीक है ना। तो अगर यूनिवर्सली लिखा जाएगा तो हम उसको एक ही बार लिखेंगे, ना कि दो या तीन बार लिखेंगे। बात समझ में आई कि नहीं? जैसे ए ए और बी में कौन कौन कॉमन है, दो और तीन, दो और तीन यहां पे भी है, दो और तीन यहां पे भी है, चार यहां पे है, चार यहां पे है, ठीक है ना। क्लियर हुई बात? यूनिवर्सल सेट हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगले अगला जो है मेरे पास एम्प्टी सेट या नल सेट, ठीक है ना, इसकी बात करेंगे हम, एम्प्टी सेट या फिर नल सेट, ठीक है। इट हैज नो एलिमेंट्स, ठीक है भैया, एम्प्टी सेट में कोई भी एलिमेंट नहीं होता है। It can be represented like that, ठीक है ना, ठीक है, या फिर इसको हम फाई भी, फाई की तरह लिख देते हैं, ठीक है ना। ये फाई है मेरे पास एम्प्टी सेट, लेकिन अगर ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो this is not empty set, this is singleton set, ठीक है ना। ऐसा जो है ये कभी भी मेरे पास एम्प्टी सेट नहीं होगा। एम्प्टी सेट को रिप्रेजेंट हम कैसे करेंगे? एम्प्टी सेट को हम रिप्रेजेंट इस तरह से करेंगे भाई, करली ब्रैकेट के अंदर कुछ नहीं, या फिर फाई से रिप्रेजेंट करेंगे। बात समझ में आई कि नहीं?
आई होप इतनी बात समझ में आई होगी। क्लियर हुई बात? क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के। अगला वो जो है मेरे पास सिंगलटन सेट। अभी मैंने बताया सिंगलटन सेट क्या होता है भाई, it has only one element. भाई याद रखिएगा सिंगलटन सेट में केवल एक ही एलिमेंट होता है, ठीक है ना। A set which contain only element is called singleton set, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो भैया इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे भाई, करली ब्रैकेट के अंदर एक एलिमेंट हो, ये मेरे पास सिंगलटन सेट है। ये फाइव जो है इसके अंदर ये भी मेरे पास इसमें एक एलिमेंट है, ये मेरे पास क्या है, सिंगलटन सेट है। अगर मैं आपसे कहूं आपके पास लिखा है जीरो करली ब्रैकेट के अंदर, तो ये भी मेरे पास क्या है भैया, ये भी मेरे पास क्या है, सिंगलटन सेट है। क्लियर हुई बात? बात समझ में आ रही कि नहीं? अगर मैं आपसे कहूं मेरे पास लिखा है the set of all even prime numbers, क्या the set of all even prime numbers, तो मुझे यह बताओ कि ये क्या सिंगलटन सेट है? बिल्कुल, this is a singleton set. क्यों? बिकॉज केवल एक ही ऐसा नंबर है जो प्राइम है और जो इवन है, तो even prime number is two, ठीक है ना। मैंने आपको बताया था कि क्या अगर मैं बोलूं ऐसे लिखा हो, कहीं पे ऐसे लिखा है, मेरे पास चार ऑप्शन दिए होंगे, उसमें ऐसे लिखा हुआ एक्स सच दैट एक्स, ठीक है ना, x is even even prime number. तो अब आपको अपनी थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा तो आप जानते हैं कि एक ही प्राइम इवन नंबर होता है जो कि होता है दो। तो भैया अपने आप जब ये मेरे पास इस फॉर्मेट में सेल्फ विड्रॉल फॉर्मेट में आ जाएगा तो आपको ये डायरेक्टली इसको इस पे टिक लगाना है, भैया इसमें से कौन सा सिंगलटन सेट है, तो अपन इस पे लगाएंगे, ठीक है, बरोबर। आई होप इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अब बात करते हैं इक्विवेलेंट सेट, ठीक है ना भैया। इक्विवेलेंट सेट क्या होते हैं देख लेते हैं। लिखा हुआ है, लिखा हुआ है two sets are equivalent if they have same number of elements, ठीक है ना भाई। क्या हो, दो सेट्स क्या होंगे, इक्विवेलेंट सेट कब कहलाएंगे, दे मतलब ये इक्विवेलेंट सेट तभी कहलाएंगे जब उनमें सेम नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे। ये जरूरी नहीं है कि सेम एलिमेंट हो, ठीक है ना। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? If two sets have equal cardinal number, cardinal number यानी कि उसमें जितने नंबर और जितने एलिमेंट्स हैं उनको हम ऐड कर देंगे तो वो मेरे पास क्या कहलाएंगे, कार्डिनल नंबर कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, cardinal number. If two sets have equal cardinal number then they are called equivalent set, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं? दो सेट हमारे पास क्या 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 इक्विवेलेंट सेट क्या कहलाएंगे, जब उसमें जितने एलिमेंट हैं वो क्या हो, नंबर ऑफ एलिमेंट्स बराबर हो, या फिर आप बोल सकते हैं कार्डिनल नंबर बराबर हो, तो वो मेरे पास होगा क्या, that is called equivalent set. जैसे मेरे पास क्या है, ए बराबर है पी क्यू आर, बी बराबर है ए बी सी, तो भैया यहाँ पे एन ए बराबर क्या है, एन बी, ठीक है ना। तीन एलिमेंट इसमें, तीन एलिमेंट इसमें। या फिर हम अभी पी डब्ल्यू का एग्जांपल लेके चल लेते हैं। सपोज ये फैकल्टी का डिपार्टमेंट है, ये मैनेजमेंट का डिपार्टमेंट है, इसमें तेरह लोग हैं और इसमें भी तेरह लोग हैं, तो बट ऑब्वियस सी बात है दे आर इक्विवेलेंट, क्या इक्विवेलेंट सेट, ठीक है ना।
ठीक है ना, इक्विवेलेंट सेट, ठीक है ना। बात समझ में आएगी नहीं? स्पेलिंग हमारी कमजोर है तो क्या बताएं हम के, तो बरोबर बात समझ में आ गई, ठीक है, क्लियर हुई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले, अगले हमारे पास जो है नेक्स्ट हमारे पास इक्वल सेट। अब देखो इक्वल सेट ना, इक्विवेलेंट सेट और इक्वल सेट में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है आप लोगों को, तो थोड़ा सा डिफरेंस है। इक्वल सेट में क्या होता है भाई, नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो सेम ही होते हैं और नंबर ऑफ बंदे भी सेम होने चाहिए। क्या होने चाहिए? नंबर ऑफ बंदे भी सेम होने चाहिए, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? सपोज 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 क्या सपोज कर सकते हो, सपोज ये डिपार्टमेंट है स्टूडियो डिपार्टमेंट है और ये मेरे पास है टेक्निकल डिपार्टमेंट, ठीक है ना भाई। इसमें भी चार लोग हैं और इसमें भी चार लोग हैं, भैया दोनों अलग अलग डिपार्टमेंट हैं क्या? स्टूडियो डिपार्टमेंट हो गया हमारे यहाँ और ये हमारे पास हो गया टेक्निकल डिपार्टमेंट हो गया। मैं कह रहा हूं इसमें भी चार लोग हैं और इसमें भी चार लोग हैं और वो चारों के चारों सेम भी हैं। क्या है? चारों के चारों सेम भी हैं। सपोज इसमें ए बी सी डी है, ठीक है ना, और इसमें भी क्या है, बी सी ए डी। भैया चार लोग यहां पे भी हैं, चार लोग यहां पे भी हैं और चारों के चारों क्या हैं, सिमिलर हैं। और चारों के चारों जब सिमिलर हैं तो वो आपस में क्या हुए, इक्वल हुए। और इस तरह का जो सेट हुआ उस सेट को हम क्या कहते हैं भैया, हम कहते हैं इक्वल सेट। इक्वल सेट की खासियत यह है कि इसमें जितने नंबर ऑफ पीपल होंगे वो तो होंगे ही होंगे सेम, साथ में जो ऊपर है वही नीचे है, ठीक है ना। जैसे ये मेरे पास क्या है, ए कितना है पाँच चार छः दो, इसमें भी दो चार छः पाँच है, दोनों के दोनों चारों के चारों एलिमेंट उपस्थित हैं। तो इस तरह का जो सेट होगा <coughs> उसको हम क्या कहेंगे, इक्वल सेट कहेंगे। और इक्वल से इक्विवेलेंट सेट क्या होता है, <coughs> जिसमें क्या होता है, नंबर ऑफ क्या, नंबर ऑफ <coughs> सॉरी, जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो सेम होंगे, कार्डिनल नंबर तो सेम होगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो पर्सन वहां पे बराबर बराबर हो, मतलब सेम नंबर नहीं होते हैं, ठीक है। मतलब आप इक्वल सेट को इक्विवेलेंट सेट बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब इक्वल सेट को, equal set can be equivalent but equivalent can not be equal, okay. आगे बढ़ते हैं, अगला है डिसजॉइंट सेट, ठीक है ना, ये तो और ही महान है। Such two sets which does not have any common element, दो सेट जिनके बीच कभी भी कोई एलिमेंट क्या हो, कॉमन ना हो, तो इस तरह के जो सेट होंगे उसको हम क्या बोलेंगे भाई, डिसजॉइंट सेट कह लेंगे। मतलब कोई भी एलिमेंट समान ना हो, ठीक है ना। जैसे जैसे ये है मेरे पास ए एक दो तीन चार, डी है मेरे पास एल एम एन ओ, दोनों में कोई सेम नहीं है, ठीक है ना। जैसे अगर मैं यहाँ पे ले लेता, अपने ही यहाँ पे ले लिया था मैंने, ये ले लिया, यो रहे मेरे पास टीचर्स और ये मेरे पास रहे क्या, देखो स्पेलिंग नहीं आ रही मुझे।
मेरे पास टीचर्स हैं और ये मेरे पास क्या है, स्टूडियो पर्सन है। तो भैया टीचर स्टूडियो पर्सन तो है ही नहीं। सपोज यहाँ पे दस टीचर है तो पांच मेरे पास क्या स्टूडियो पर्सन, दोनों में कोई सिमिलैरिटी नहीं है, मतलब they both are disjoint sets, ठीक है ना। ये दोनों क्या हो गए, डिसजॉइंट हो गए, बरोबर, क्लियर हुई बात। तो such two sets which does not have any common element are called disjoint. Clear, I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना। फाइनाइट सेट, ये तो मैंने बताया, the number of elements are finite. कोई भी ऐसा सेट जिसमें नंबर ऑफ सेट्स क्या, नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या हो, फाइनाइट हो, हमके उसके बारे में पता हो, तो मेरे पास क्या कहलाएगा, that is called finite set. Infinite set जिसमें हमें क्या हो, नंबर ऑफ एलिमेंट्स के बारे में ना पता हो, तो मेरे पास इनफाइनाइट सेट है। सबसेट, अब देख लो सबसेट <laughs> जरूरी है, ठीक है ना। सबसेट अभी मैंने बताया था, सिंपल सी चीज है। मैंने आपसे क्या कहा <laughs> आपको, मैं सपोज अभी मैंने आपको बताया था हम पीडब्ल्यू हैं, पीडब्ल्यू में बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, तो पीडब्ल्यू मेरे पास हो गया यूनिवर्सल सेट, उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं तो वो अलग अलग सेट्स हैं, ठीक है ना। कुछ डिपार्टमेंट्स के लोग कुछ और डिपार्टमेंट्स में भी होंगे, ठीक है ना, तो वो उसके क्या हो जाएंगे, सबसेट हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे देख लेते हैं, सपोज ये मेरे पास क्या है, ए, ए बराबर है ए बी सी और डी है मेरे पास, ठीक है, और बी बराबर मेरे पास क्या है, A B C D and E. तो भैया देखो सिंपल ही चीज है, बी में ए के सारे एलिमेंट्स क्या हैं, <laughs> हैं, तो भैया यहां पर क्या है, A is subset of B. बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही भाई? ए क्या है यहां पर, सबसेट है किसका, बी। ये जो है इसको हम क्या बोलते हैं, सबसेट का ये साइन होता है भाई। क्या होता है ये, सबसेट का साइन होगा। भैया ए के सारे एलिमेंट किसमें उपस्थित हैं, बी में उपस्थित हैं, तो यहां पर क्या हुआ, A is the subset of, clear हुई बात? I hope इतनी बात समझ में आई होगी, ठीक है ना भाई। इसके सारे एलिमेंट क्या है, बी में उपस्थित है, मतलब बी से बिलोंग कर रहे हैं, तो ये इसका क्या हो गया, सबसेट हो गया। आगे बढ़ते हैं अगला। अब देखो कुछ चीजें होती हैं वो, हाँ अभी अच्छा ये तो हमने बता ही दिया है आपको, ठीक है, ध्यान देना। अब कुछ साइंस होते हैं जो आप जान लीजिए, जो मैंने आपको बताया है अभी। क्या देखो ये जो है, ये जो करली ब्रैकेट है ये रिप्रेजेंट करता है केवल सेट को, तभी इसे सेट बोलते हैं, ठीक है ना। उसके बाद ये जो ऊपर दिख रहा है ना, तो ए यूनियन बी है, ये क्या है, ए यूनियन बी। ये जो उल्टा यू दिख रहा है तो इसे हम बोलते हैं ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है ना। यहां पर ये जो आपको दिख रहा है A is a subset of B, ठीक है ना। यहां पर, यहां पे सबसेट के बीच में कट गया है तो ठीक है, तो ये A is not subset of B, A belongs to B proper subset और स्ट्रिक्ट सबसेट। ये उल्टा हो गया, सेम चीज है ये, ये सुपर सेट हो गया, ठीक है। अब यहां पर क्या हो गया, नॉट सुपर सेट। देखो फाई जो होता है उसे हम एम्प्टी सेट कहते हैं, इसको पी और सी दिख जाए कभी तो वो पावर सेट होगा। ए बराबर बी है तो इक्वल सेट है, ए सी है मतलब ये ए सी ऐसे दिख जाता है, या तो इसको कभी कभी हम ए डैश की तरह भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। तो ये मेरे पास क्या है, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए, ठीक है ना, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए, ठीक है ना। ये क्या है, A belongs to B, A does not belongs to <laughs> मतलब A is element of B या फिर ए बिलोंग्स टू बी बोल सकते हो। X is not the element of A या X does not belongs to A. Clear हुई बात? तो ये कुछ सिंबल्स हैं, इनके बारे में आपको जानना था, ठीक है ना। अब चलो ऑपरेशंस ऑफ सेट्स की मैं बात कर लेता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट, ठीक है ना। कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट कैसे निकालते हैं, देखो ध्यान देना। सपोज मेरे पास क्या है लिखा है, एक यूनियन दे रखा है मेरे पास। यूनियन क्या मतलब <laughs> यूनिवर्सल सेट है मेरे पास। ये क्या है मेरे पास, यूनिवर्सल सेट है। यूनिवर्सल सेट है मेरे पास एक दो तीन चार पांच, और उसमें जो ए है <coughs> वो कितना है, एक दो तीन। तो मुझे क्या करना है, ए का कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो आप देखिए इसमें से जो जो कट रहा है उसको <coughs> काट दीजिए, जो बचेगा वही मेरे पास क्या होगा, <coughs> सॉरी वही मेरे पास क्या होगा, ए का कॉम्प्लीमेंट होगा। तो भैया <coughs> ये मेरे पास था यू, ये था <coughs> सॉरी शक्तिमान, यू जो है मेरे पास यहाँ पे क्या है, यूनिवर्सल सेट है, <coughs> और ए क्या है उसका सबसेट है। देखो ध्यान दीजिएगा, ये मेरे पास ए है और ये मेरे पास यू है, तो दोनों में हमने जो कॉमन दिखा उसको हमने काट दिया। तो ए जो ए का जो कॉम्प्लीमेंट आ गया वो कितना गया, दो कॉमा चार। ध्यान देना, अगर मैंने ए का सबसेट लिया, सॉरी <coughs> सॉरी ए का मैंने कॉम्प्लीमेंट लिया और फिर मैंने उसका कॉम्प्लीमेंट निकाला तो वो हमेशा ए होता है, ठीक है ना। नल सेट का जो कॉम्प्लीमेंट होगा वो मेरे पास यूनिवर्सल सेट कहलाएगा, और यू, और यूनिवर्सल सेट का जो मेरे पास कॉम्प्लीमेंट होगा वो नल सेट कहलाएगा, ठीक है ना। मतलब ये इसका रिवर्स क्या है, क्लियर है, मतलब वही चीज लिखी हुई है, ठीक है ना। बात समझ में आएगी नहीं? कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट समझ में आया? जब इस मैंने यूनिवर्सल सेट ले लिया कितना, दो तीन पाँच सात नौ दस, मैंने ए निकाल दिया, यहाँ पे मेरे पास ए है तीन पाँच नौ। तो अब मैं कहूँ मेरे को बताओ ए का कॉम्प्लीमेंट या ए डैश क्या होगा, तो बता सकते हैं, बिल्कुल बता सकते हैं। तीन से तीन कैंसिल आउट, पाँच से पाँच कैंसिल आउट, नौ से नौ कैंसिल आउट, कितना आ गया मेरे पास, दो कॉमा। क्लियर हुई बात? आई होप इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Addition and union of two sets, ठीक है ना। दो सेट्स का हम यूनियन कैसे निकालेंगे। देखो ये मेरे पास एक दे रखा है ए बराबर one two three four five और बी बराबर मेरे पास वन थ्री फाइव, ठीक है ना। मेरे को ए यूनियन बी निकालना है, तो हम भैया सबको देखेंगे। तो वन दोनों जगह तो एक बार लिखा गया, दो इसमें लिख दिया, तीन को दो बार नहीं लिखेंगे, एक ही बार लिखेंगे, फिर चार फिर पाँच, ठीक है ना। इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपको सारे एलिमेंट क्या दिखने चाहिए, देखो जब कभी भी हम दो का यूनियन निकालते हैं तो भाई सिंपल सी चीज़ है, सारे एलिमेंट्स वहां पे होने चाहिए उपस्थित, यानी प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। जैसे मैंने ए लिखा यहाँ पर, A B C D E, और मैंने बी लिख दिया मेरे पास C E X Y Z. मैंने निकालना है A union B. A union B क्या होगा भाई, सारे एलिमेंट्स होंगे दोनों के, तो A B C D E और एक्स वाई जेड। बात समझ में आई?
आई होप इतनी बात आपको समझ में आई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। इंटरसेक्शन ऑफ टू सेट्स, ठीक है ना। अब मेरे पास दो सेट्स दे रखे हैं, जैसे ये मेरे पास ए दे रखा है कितना one two three four x, और मेरे पास बी दे रखा है वन एट थ्री एक्स, ठीक है ना। तो भैया जो दोनों में मेरे पास कॉमन होगा केवल हम उसे ही लिखेंगे। तो इसमें कॉमन कौन है, एक, तो एक हमने लिखा। इस और का कॉमन है एट है, नहीं है, तीन कॉमन है, तीन लिखा। और क्या कॉमन है भाई, एक्स कॉमन है, तो हमने एक्स लिखा। तो भैया यहां पर ए इंटरसेक्शन बी जो निकल कर आया वो कितना आ गया मेरे पास, one comma three comma x. क्या निकल के आ गया, one comma three comma x. इसी तरह मैं अगर आपसे बात करूं, ए बराबर मेरे पास लिखा है कितना, मैंने लिख दिया पाँच नौ तेरह पंद्रह अट्ठारह, ठीक है। और मेरे पास बी लिखा है कितना, नौ पंद्रह पाँच, ठीक है ना। अब मुझे निकालना है ए इंटरसेक्शन बी, तो मेरे पास ए इंटरसेक्शन बी में क्या आएगा देखते हैं। तो भैया कॉमन जो होगा केवल वही आएगा, तो मेरे पास आ गया नौ, मेरे पास आ गया पंद्रह और मेरे पास कितना आ गया पाँच। तो ये मेरे पास क्या आ गया, ए इंटरसेक्शन बी। बात समझ में आई कि नहीं? आई होप इतनी बात समझ में आई। आगे बढ़ते हैं। अब डिफरेंस ऑफ टू सेट्स निकालना है, तो डिफरेंस हमेशा क्या होता है आप जानते हैं, बड़े में से छोटा होता है, ठीक है ना। बट इसमें हम कैसे डिसाइड करेंगे बड़ा क्या है छोटा क्या है, तो यहां पर हम कैसे डिफरेंस निकालते हैं ध्यान देना। तो सपोज मुझे ए माइनस बी निकालना है, जैसे मेरे पास ए गिवन है कितना one comma two comma three comma four, और मुझे बी गिवन है कितना three comma four comma A comma B comma C, ठीक है ना। ध्यान देना, मेरे को क्या निकालना है, ए माइनस बी। तो हम ए माइनस बी करेंगे, क्या करेंगे, ए माइनस बी करेंगे। तो भैया देखो कॉमन कौन है, तीन और चार है, तो तीन और चार गायब हो गया। अगर हम ए को फर्स्ट लेंगे तो इसमें जो बचे हुए एलिमेंट होंगे वो मेरे पास होगा क्या, ए माइनस बी, यानी वन कॉमा टू। बात समझ में, ठीक है। तो भैया हमने इन दोनों को लिया था, इन दोनों में भैया कॉमन कौन था, तीन और चार गायब हो गए, और हमें ए माइनस बी करना है तो केवल ए वाले बचे हुए एलिमेंट्स यहां पे लेंगे। अगर मैं यहां पर बी माइनस ए करूंगा तो तीन चार तो नहीं लिखूंगा, बचे हुए एलिमेंट्स क्या होंगे, ए कॉमा बी कॉमा। बात समझ में आई नहीं, ठीक है ना। आई होप आपको इतनी बात समझ में आई होगी कि दो सेट्स के बीच का हम डिफरेंस कैसे निकालेंगे। क्लियर हुई बात? आई होप इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना। अब क्या होता है symmetric difference of two sets क्या होता है, देखो भाई क्या symmetric symmetric sorry symmetric difference of two set, भैया इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं ए डेल्टा बी और ए दिस बी। देखो ये सिंबल देख लेना, खच खच वाला है ना। देखो मेरे पास क्या लिखा है, ए मेरे पास दे रखा है A B C D E, ठीक है ना, और बी जो है वो दे रखा है A comma B comma T comma U comma V. तो भाई ए सिमेट्रिक डिफरेंस क्या होगा भाई, A minus B union of B minus A, ठीक है। तो भैया ध्यान देना, ए माइनस बी करोगे तो भैया ए माइनस बी करोगे तो ये ये पूरा पैसा कैंसिल आउट होगा, केवल क्या बचेगा सी डी ई, तो हमने सी डी ई लिख दिया। अब मुझे बी माइनस ए निकालना है तो कॉमन वाला तो गायब हो ही जाता है और बी में जो बचता है वो लिखेंगे, तो मेरे पास टी यू वी आ गया। मुझे इनका यूनियन निकालना है तो सारे एलिमेंट्स आ जाएंगे, यानी C D E comma T U V, ठीक है। क्लियर हुई बात? I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो चलिए बढ़ेंगे आगे। अभी कुछ फॉर्मूले हैं, अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो भी बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है ना। Clear. N A union B, N A plus N B minus N A intersection B, ठीक है। ऐसे N A union B, N A plus N B when A and B are the disjoint set, ठीक है, ठीक है। डिसजॉइंट सेट मैंने आपको बताया जिसके एक भी एलिमेंट क्या हो कभी कॉमन ना हो, और जब एक भी एलिमेंट कॉमन नहीं होता है तो उसका यह मतलब होता है कि सारे के सारे एलिमेंट उसमें आ जाते हैं, ठीक है ना। तो एन, ठीक है, तो यही सारी चीजें दे रखी हैं, अभी मैंने आपको सिखाया हुआ है। तो चलो बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ गया है, इस क्वेश्चन को हम करेंगे, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, A is equal to X such that X is a square of a natural number and X is less than hundred, ठीक है। ये मेरे पास किस फॉर्मेट में है, ए मेरे पास ये है सेट बिल्डर फॉर्मेट में, ठीक है। B is a set of even natural numbers. तो भैया सबसे पहला ए वाला सेट हम निकाल लेते हैं, इसको हम लिखेंगे। तो हमसे क्या पूछा, square of natural number less than hundred. तो मेरे पास कौन कौन सा आता है, वन आ जाएगा, चार आ जाएगा, मेरे पास कितना आ जाएगा नौ, मेरे पास आ गया पच्चीस, मेरे पास और क्या आएगा, अच्छा सोलह तो मैंने लिखा ही नहीं, सोलह, मेरे पास आ गया पच्चीस, मेरे पास आ गया छत्तीस, मेरे पास कितना आ गया उनचास, मेरे पास कितना आ गया इक्यासी। भाई सौ से छोटे हमें स्क्वायर लेने हैं तो हमने ले लिया, ठीक है। अब ध्यान देना यहाँ पर, <clears throat> यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमने बी लेना है। तो बी मेरे पास क्या है, set of even natural number. तो क्या होगा, दो होगा, चार होगा, छह होगा, आठ होगा, डॉट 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 इन्फिनिटी तक होगा। तो भैया हमें केवल क्या करना है, अभी हम क्या निकालते हैं, पहले ए इंटरसेक्शन बी निकालते हैं। तो ए इंटरसेक्शन बी में केवल कौन कॉमन होगा, जो इवन नंबर्स होंगे इसमें। तो भैया इसमें इवन नंबर कितने हैं, एक ये मेरे पास है, दो मेरे पास ये है, तीन मेरे पास ये है, चार ये है। तो ए इंटरसेक्शन बी मेरे पास कितना आ गया, चार कॉमा सोलह कॉमा छत्तीस, पचास नहीं होगा, ठीक है ना, एक कॉमा सोलह कॉमा चार, कुछ छूट रहा है, चौंसठ छूट गया भाई, यहाँ पे सिक्सटी फोर भी होगा, ठीक है ना, तो हो गया सिक्सटी फोर, ठीक है। बात समझ में आएगी नहीं? तो ए इंटरसेक्शन बी मेरे पास कितना निकला, चार, सोलह, छत्तीस और चौंसठ, ठीक है ना। लेकिन हमें क्या बताना है, what is the cardinality. Cardinality मतलब क्या होता है, कार्डिनल नंबर, यानी कि उसमें कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। तो काउंट करो, एक दो तीन चार, कितना आ गया हमारे पास, चार आ गया, यानी कि option number A is correct here. बात समझ में आएगी नहीं, क्लियर हुई बात?
आसान सा था। अगला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है ना। लिखा हुआ है ए बराबर मेरे पास क्या लिखा हुआ है, ए बी सी, ठीक है ना। Then what is the number of proper subset of A. कभी भी आपको प्रॉपर सबसेट निकालना होगा तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला लगाइएगा टू की पावर एन माइनस वन, ठीक है ना। N stands for cardinal number, ठीक है ना, N stands for cardinal number. Cardinal number क्या है, इसमें कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स है देख लेते हैं, ठीक है ना। तो मेरे पास कितना है, एक दो तीन, तो दो की पावर तीन माइनस एक करेंगे तो गया आठ माइनस एक यानी कितना गया सात, ठीक है। बात समझ में आई। या फिर हम कर सकते हैं भाई, यहाँ पर अगर बोलेंगे तो आप एक मेरे पास लिखना बनाना चाहो तो बना भी सकते हो, लेकिन बनाने की क्या जरूरत है, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई, आई होप आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है मेरे पास। देखो क्या लिखा हुआ है, in a group of 500 student, एक ग्रुप है जिसमें क्या है 500 स्टूडेंट्स है, ठीक है। और इस तरह के क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं जो अभी हम कराने जा रहे हैं, ठीक है ना। देखा in a group of 500 students there are 475 students who can speak Hindi and 200 can speak Bengali. What is the number of students who can speak Hindi only? तो भैया यहां पर हम यूज करेंगे वेन डायग्राम का। तो वेन डायग्राम के बारे में भी मैं थोड़ा सा तुम्हें बता देता हूं। जितने भी थे, जितने भी हमने अभी set theory पढ़ी उन सबको जैसे हम सेट बिल्डर फॉर्मेट में लिख सकते हैं उसी तरह से हम उसको वेन डायग्राम के फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं। तो भैया एक मैंने ये सर्कल बनाया, एक सर्कल मैंने ये बनाया, और देखो भाई ध्यान देना, बात को समझिएगा। ये मेरे पास क्या है, एक यूनिवर्सल है, यूनिवर्सल सेट है ये मेरे पास, ध्यान देना ये मेरे पास यूनिवर्सल सेट है, यानी इसी के अंदर ये बाकी सारे हैं। तो भैया ध्यान देना यहाँ पर मेरे पास क्या है, 500 का ग्रुप है, तो ये मेरे पास पूरा कितना हो गया, 500 हो गया, ठीक है ना। अब ध्यान देना यहाँ पर हिंदी और बंगाली है ना मेरे पास, देखो भैया ध्यान देना, तो सब अगर मैं ऐसे बोल देता ये यूनिवर्सल है, ये मेरे पास ए है और ये मेरे पास क्या है, बी है, ठीक है ना। ध्यान देना ये मेरे पास ए है और ये मेरे पास बी है, तो ये तो मेरे पास यूनिवर्सल सेट हो गया है ना। अब ध्यान देना ये मेरे पास ए सेट है और एक मेरे पास बी, ठीक है ना। तो ये एक सबसेट यूनिवर्सल सेट का अगर मैं बोल दूं सबसेट बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। तो ए है बी है, ठीक है ना, ये कहीं पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, ठीक है, ध्यान देना। मतलब आप इसको बोल सकते हो ए प्लस बी बोथ, है ना, क्या बोल सकते हो, ए प्लस बी बोथ। इतनी पार्टिकल को हम बोलते हैं क्या, ओनली ए, क्या बोलते हैं भैया, ओनली है। इतने पार्ट को हम बोलेंगे क्या, ओनली, ठीक है ना। तो ये पढ़ना आना चाहिए आपको, वरना इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बड़ा आसान सा है, कर लोगे, मैं बता रहा हूँ। एग्जाम में आएगा तो आप करके आओगे, इतना मैं बता रहा हूँ आपसे, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना। तो क्वेश्चन था ये मेरे पास, ठीक है ना, एक स्टूडेंट, ठीक है। देखो भैया ध्यान देना, हम बना लेते हैं, हम एक सर्कल लिए और एक सर्कल हम ये बना लेते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? मेरे पास टोटल क्या है, टोटल मेरे पास कितने हैं भाई, टोटल मेरे पास है 500 स्टूडेंट्स, ठीक है, ठीक है। There are 475 student who can speak Hindi. तो एक सर्कल हम बनाएंगे किस, एक सर्कल है मेरे पास हिंदी के लिए और एक सर्कल है मेरे पास किसके लिए, बंगाली के लिए। किसके लिए, बंगाली के लिए।
देखो हिंदी मेरे पास कितने हैं 475, यहाँ पर टोटल मेरे पास कितने हैं 475, ठीक है ना, और 200 मेरे पास है बंगाली में, बंगाली में मेरे पास कितने हैं 200 है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो what is the number of student who can speak Hindi only. तो भैया सबसे पहली चीज तो मेरे को ये बताओ, ये जो पूरा है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ये पूरा हिंदी को रिप्रेजेंट करेगा। ये जो पूरा है वो मेरे को किसको रिप्रेजेंट करेगा, बंगाली को रिप्रेजेंट करेगा। और ये जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये क्या होगा, ये बोथ हिंदी प्लस बंगाली होगा। बात समझ में आई कि नहीं? ये जो पार्ट होगा, ये पार्ट जो होगा ये बोथ हिंदी और बंगाली होगा। तो भैया अगर मैंने इसको एक्स कंसिडर कर लिया तो ये मेरे पास हो गया 475 माइनस एक्स, है ना, ये मेरे पास कितना आ गया 200 माइनस एक्स, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? I hope इतनी बात आपको समझ में। तो ये मेरे पास क्या हो गए, टोटल स्टूडेंट हो गए, ठीक है ना। तो भैया टोटल स्टूडेंट कितने हैं 500, तो 500 बराबर क्या हो जाएगा मेरे पास 475 माइनस एक्स प्लस एक्स प्लस मेरे पास कितना आ गया 200 माइनस, तो माइनस एक्स से प्लस एक्स कैंसिल आउट हो गया, मेरे पास आ गया 500 इज इक्वल टू मेरे पास कितना आ गया 675 माइनस एक्स। तो एक्स बराबर कितना आ गया 675 में से हमने 500 घटा देना है, तो मेरे पास कितना आ गया 175। एक्स की वैल्यू आ गई 175। आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है what is the number of student who can speak Hindi only. तो ओनली हिंदी वाला पोर्शन कौन सा है, ये वाला। तो आपको निकालना होगा कितना आ जाएगा 475 माइनस एक्स यानी 175, यानी मेरे पास कितना आ गया 300। तो 300 ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो केवल हिंदी स्पीकते हैं, मतलब हिंदी बोलते हैं, ठीक है। कितना आ गया आंसर आपके पास, ऑप्शन नंबर। बात समझ में आई? I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना, क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 4। अब देखो कभी कभी ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है ना। क्वेश्चन क्या हमारे पास, let D N denotes the number of positive divisors of a positive integer, ठीक है ना, and which of the following are correct, ठीक है ना। तो भैया डी फाइव, तो डी फाइव के मेरे पास वो क्या हो जाएंगे, डिवीजर कौन कौन हो जाएगा, वन कॉमा फाइव, ठीक है ना। डी इलेवन के डिवीजर कितने हो जाएंगे, वन कॉमा इलेवन। तो भैया पहला तो सही है, नंबर ऑफ डिवीजर्स को डिनोट कर रहा है, तो पहला हमारे पास जो है वो सही है, ठीक है ना। एक हिसाब से आपने कार्डिनल नंबर बोल सकते हो, फाइव यहाँ पे डी जो है ये एक हिसाब से कार्डिनल नंबर का काम कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो डी फाइव मेरे पास वन कॉमा फाइव है, डी इलेवन मेरे पास वन कॉमा इलेवन है। अब आपसे क्या पूछा, D five into D eleven, D five कितना है मेरे पास, इसमें कितने एलिमेंट है भाई, इसमें कितने एलिमेंट है, इसमें दो एलिमेंट है, मतलब इसका कार्डिनल नंबर दो है। इसमें भी दो एलिमेंट है, मतलब इसमें का भी कार्डिनल नंबर मेरे पास क्या है, दो है। तो मेरे पास हो गया पचपन है। अब पचपन के देख लेते हैं कार्डिनल नंबर कितना आएगा। देखो पचपन का सेट करेंगे तो मेरे पास कितना आएगा भाई, देखो एक आएगा, पाँच आएगा, ग्यारह आएगा और पचपन आएगा। तो इसका कार्डिनल नंबर कितना हो रहा है? चार, ठीक है। अब यहाँ पर इसको हम रख के देख लेते हैं क्या ये सही है। तो ये मेरे पास हो गया टू इंटू टू बराबर मेरे पास फोर, फोर बराबर फोर, बिल्कुल ये भी मेरे पास क्या है, करेक्ट है। अब ये देख लेते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो हम सोलह की बात कर लेते हैं, डिवीजर ऑफ सोलह। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, फोर हो जाएगा, एट हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। तो इसका कार्डिनल नंबर कितना हो गया, तीन दो पाँच आ गया। कितना आ गया, पाँच। अब ये मेरे पास कितना है, दो, ये मेरे पास है दो और ये मेरे पास कितना है, पाँच। तो चार बराबर पाँच बिल्कुल नहीं है, तो ये थ्री गलत है, ठीक है ना। तो आपसे पूछा गया है which of the following are correct, तो ओनली वन एंड टू। बात समझ में आई, केवल कौन सा करेक्ट है, one and two are correct only, ठीक है ना। वन और टू ही करेक्ट है यहाँ पर, बाकी नहीं करेक्ट, ठीक है। बात समझ में आई, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है ना, लिखा हुआ है in a competitive examination 250 student have registered, ठीक है। Out of this 50 students have registered for physics, 75 students for mathematics and 35 students for both mathematics and physics. What is the number of student who have registered neither for physics nor for mathematics, ठीक है ना। तो भैया सबसे पहली चीज तो यहाँ पर हमारे पास टोटल कितने लोग हैं, ढाई सौ, ठीक है ना। यहाँ पर मेरे पास कौन कौन से सब्जेक्ट है, फिजिक्स है और मैथमेटिक्स है, ठीक है। मेरे पास क्या है, फिजिक्स है, ठीक है, और मेरे पास क्या है, मैथमेटिक्स है। ध्यान दीजिएगा, this is for physics and this is for math, ठीक है ना। अब in a competitive examination 250 student have registered, ठीक है ना, टोटल 250 है, 50 student have registered for physics, 50 ने केवल फिजिक्स में रजिस्टर किया, and 75 student for mathematics, 75 mathematics में कर, 35 student for both mathematics and physics, तो 35 यहां पर आ गया। तो आपसे पूछा what is the number of student who have register neither for physics nor for mathematics. तो देख लो सबसे पहली चीज तो हम ये निकाल लेते हैं। तो ये 50 है, ये मेरे पास 35, तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, 50 माइनस पैंतीस, यानी ये कितना आ गया, 15 आ गया, ठीक है। ये 75 है, ये 35 है, माइनस करेंगे कितना आएगा भाई, 40, कितना आ गया, 40। तो कितने लोगों ने टोटल रजिस्टर करा है मैथ्स और फिजिक्स के लिए देख लेते हैं। तो मेरे पास हो गया 15 प्लस 35 प्लस मेरे पास हो गया 40, ठीक है ना। पंद्रह पैंतीस हो गया पचास, पचास प्लस चालीस कितना हो गया, 90। तो फिजिक्स और मैथ में कुल कितने स्टूडेंट हैं, 90। तो रिमेनिंग भैया कितने हो गए जिन्होंने फिजिक्स और मैथ में नहीं लिया है, ठीक है ना। तो वो मेरे पास कितने हो गए, वो मेरे पास हो गए कितने भाई बताओ, ढाई सौ है, ढाई सौ में से हम नब्बे घटाएंगे तो आगे कितना, वन फोर्टी, कितना आ गया, वन फोर्टी आ गया। पंद्रह में से सॉरी वन सिक्सटी आएगा, कितना आ गया, वन सिक्सटी। क्लियर है, पंद्रह में से नौ गया कितना बचा, छः, यानी ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है ना। देखो क्या लिखा हुआ है, एक्स बराबर ए कॉमा ब्रैकेट में बी, इसको ये दे रखा है मेरे पास, ठीक है। मेरे को निकालना है क्या, एक्स इंटरसेक्शन वाई, ठीक है ना, उसके बाद इंटरसेक्शन जेड निकालना, ठीक है। तो भैया हम पहले देख लेते हैं एक्स का एलिमेंट क्या है मेरे पास, ए है कॉमा बी है और ये मेरे पास सी है, ठीक है ना। वाई मेरे पास क्या है, ए और सी। तो भैया हम क्या निकाल रहे हैं, एक्स इंटरसेक्शन वाई निकाल लेता हूँ मैं पहले। तो भाई कॉमन कौन है, भाई कॉमन केवल सी है, तो ये मेरे पास आ गया, ठीक है, ये कितना आ गया, सी आ गया, ठीक है भैया। ये ए कॉमन नहीं हो सकता है, सेम एलिमेंट थोड़ी ना, ठीक है, क्लियर है। <clears throat> सपोज ये है तो ए के पापा, ए के पापा और ए सेम थोड़ी ना हो सकते हैं, ठीक है। अब मुझे इसके साथ क्या निकालना है, यूनियन जेड। तो मुझे निकालना है X intersection Y intersection Z, ठीक है ना। तो भैया ध्यान देना, जेड मेरे पास क्या है, ए कॉमा बी कॉमा, तो भैया इसमें तो कुछ कॉमन है ही नहीं, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ये आ गया नल आ गया, या तो ये होगा या फिर ये होगा, ठीक है। कितना आ गया, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। क्या आ गया मेरे पास, option number D is correct here. Clear, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया है, क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है in an examination 52% candidate failed in English and 42% failed in mathematics. Is 17% is, uh, failed in both the subjects and what percent is passed in both the subject? देखो एक एग्जामिनेशन है, ठीक है ना भैया, हमने एक सर्कल ये बनाया और एक सर्कल हमने ये बना दिया, ठीक है, क्लियर हुई बात। लिखा है in an examination 52% candidate failed in English, 42% failed in mathematics, 70% in both the subject, ठीक है ना। तो भैया देखो मेरे पास पहले क्या है, इंग्लिश। इंग्लिश में मेरे पास क्या हो रहा है भाई, 52% मेरे पास हो रहे हैं फेल, ठीक है। उसके बाद 42% फेल हो रहे हैं किसमें, मैथमेटिक्स में। मैथ्स में मेरे पास कितने फेल हो रहे हैं भाई, 42% फेल, और 17% फेल हो रहे हैं दोनों में, मतलब 17% यहाँ पे आ गया, ठीक है। बात समझिएगा, ये मेरे पास पूरा 52 है, ये मेरे पास 17 है, तो बचा कितना, बावन में से हम घटा क्या घटाएंगे, ध्यान देना, बावन में से हम घटाएंगे 17, 12 में से 7 गया कितना बचा, 5, कितना आ गया, ये हो गया 4 में से कितना, 35, ठीक है, बात समझ में। ये मेरे पास 42 है, 42 में से हम 17 घटाएंगे, 12 में से 7 गया, 12 में से 7 गया कितना बचा, 5 है ना, 3 में से गया कितना बचा, 2, 25। क्लियर हुई बात। तो हमसे क्या पूछा है, पास पूछा है ना, तो पास कितने हो जाएंगे टोटल, 35 प्लस 17 प्लस 25, ठीक है ना, पाँच पाँच दस एक, पाँच पाँच दस और सात सत्रह, कैरी कितना हो गया एक, तीन दो पाँच दो सात, कितना आ गया सेवेंटी सात परसेंट, कितना आ गया सेवेंटी सेवन परसेंट। तो क्या लिखा है, then what percent of both the subject, तो भैया हमारे पास आ गया कितना, सेवेंटी सेवन परसेंट, यानी कि option number A is correct here. Clear हुई बात, आगे बढ़ते हैं।
अब देखो आठ से दस, तीन क्वेश्चन कुछ इस तरह से दिए हुए मेरे पास डेटा गिवन है, ठीक है ना। क्या डेटा गिवन है, लिखा हुआ है in a certain town of population size. भैया एक टाउन है जिसकी पॉपुलेशन कितनी है, one double zero triple zero, एक लाख है, ठीक है ना, कितना है, एक लाख है, ठीक है। Then three types of newspaper, one two three are available, वहां पे तीन तरह के न्यूज़पेपर अवेलेबल है, one two three. The percentage of people in the town who read these newspaper as follows, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं। तीन न्यूज़पेपर है हमारे पास। देखो याद रखिए, कृपया ध्यान दें। तो हम इसको बोल देते हैं फर्स्ट, इसको बोल देते हैं हम सेकंड, इसको हम बोल देते हैं थर्ड, ठीक है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, लिखा हुआ है जो फर्स्ट वाला है वो कितने लोग पढ़ते हैं भैया, वो पढ़ते हैं दस परसेंट लोग। जो सेकंड वाला है वो कितने परसेंट लोग पढ़ते हैं, वो पढ़ते हैं थर्टी परसेंट लोग। और जो थर्ड वाला न्यूज़पेपर है उसे केवल कितने लोग पढ़ते हैं, पांच परसेंट पढ़ते हैं, ठीक है। बात समझ में आएगी नहीं? बोथ वन एंड टू कितने हैं मेरे पास, आठ प्रतिशत है, तो बोथ वन एंड टू ये हो गया मेरे पास आठ प्रतिशत, ठीक है ना। उसके लिए बोथ टू एंड थ्री कितना है, चार परसेंट, टू एंड थ्री ये मेरे पास कितना हो गया भाई, चार परसेंट, ठीक है। और बोथ वन एंड थ्री कितना है मेरे पास, टू परसेंट, ये मेरे पास कितना है भाई, टू परसेंट गिवन है। बात को समझते जाना क्या बता रहा हूं मैं, ठीक है ना। उसके बाद ऑल द थ्री कितना है, वन परसेंट है, तो ये मेरे पास आ गया वन परसेंट, ठीक है ना। अब बात समझना, इसको हम बनाएंगे कैसे, ध्यान दीजिएगा। ये मेरे पास कितना है आठ, ये मेरे पास एक है तो ये कितना बचा सेवन परसेंट, ये मेरे पास दो है, ये एक है तो ये कितना बचा एक परसेंट, ये पूरा चार है, ये मेरे पास एक है तो बचा कितना तीन परसेंट, ठीक है। अब मैं इसको लिखूंगा, ये मेरे पास कितना है सात आठ एक नौ, पूरा दस था तो ये कितना बचा मेरे पास, ये मेरे पास बचा कितना भाई, ये मेरे पास बचा वन परसेंट, ठीक है ना, ये मेरे पास बचा वन परसेंट। सात तीन दस एक ग्यारह है, तीस में से पहले दस घटाओगे बीस बचेगा, बीस में से एक घटाओगे कितना बचेगा उन्नीस परसेंट। बात समझ में आएगी नहीं? सात तीन दस एक ग्यारह, ठीक है। अब ये मेरे पास कितना है तीन एक चार एक पांच, ये पूरा पांच है तो ये कितना बचा जीरो परसेंट। बात समझ में आएगी नहीं? I hope इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब क्वेश्चंस में आएंगे कि हमने इसको क्या कर लिया, इसको बना लिया है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारे एग्जामिनेशन में आए थे। क्या क्वेश्चन है, what is the number of people who read only one newspaper. तो ओनली वन न्यूज़पेपर कौन पढ़ता है भाई, एक परसेंट ये है, उन्नीस परसेंट ये है और जीरो, मतलब बीस परसेंट लोग केवल एक पढ़ते हैं। तो भैया यहां पर अगर मैं एक परसेंट की बात करूं तो एक परसेंट किसके बराबर हो जाएगा भैया, एक परसेंट हो जाएगा एक हजार के बराबर। तो कितने ऐसे लोग हैं जो बीस परसेंट ऐसे लोग हैं जो क्या करते हैं, ओनली वन न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। तो बीस इंटू क्या कर देंगे हम हजार, यानी मेरे पास कितना आ गया भाई बीस हजार। तो बीस हजार ऐसे कैंडिडेट हैं जो केवल एक तरह का न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर क्या हो गया है, करेक्ट हो गया है। क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर हो गई है। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, what is the number of people who read at least two newspaper. कम से कम दो पढ़ रहे हो, तीन भी हो सकता है, कम से कम दो। देखो भैया तो सात एक आठ आठ तीन ग्यारह एक बारह, बारह परसेंट लोग पढ़ रहे हैं भाई, कम से कम दो, ठीक है ना, कम से कम दो और ज्यादा से ज्यादा तीन ही हो सकता है यहाँ पे। तो कितने लोग हैं, बारह परसेंट लोग हैं, एक परसेंट मेरे पास यहाँ पर कितना है, हजार, तो बारह परसेंट कितना हो गया, बारह हजार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। क्लियर हुई बात, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना, ठीक है। What is the number of people who do not read any of these type of people. तो भाई कितने ऐसे लोग हैं जो किसी भी तरह का न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, तो अब हम क्या करेंगे, इन सबको ऐड कर लेंगे। क्या कर लेंगे, सबको ऐड कर लेंगे। तो भैया देखो ये मेरे पास कितना हो गया, ये तो मेरे पास पूरा कितना हो गया, दस हो गया, कितना हो गया, दस हो गया। बात समझ में, इतना मेरे पास पूरा कितना है, दस है। उन्नीस और मेरे पास तीन कितना हो गया, उन्नीस, उन्नीस में तीन जोड़ा तो मेरे पास हो गया बाईस, ठीक है ना। तो भाई बत्तीस परसेंट ऐसे लोग हैं जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। अगर बत्तीस परसेंट लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो कितने लोग होंगे जो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ेंगे? तो भैया हंड्रेड में से तुम बत्तीस घटाओगे तो कितना आ गया आठ, और ये मेरे पास कितना गया नौ, सिक्सटी एट प्रतिशत लोग हैं जो कि न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं। तो भैया एक परसेंट मेरे पास हजार है तो अड़सठ परसेंट कितना हो जाएगा मेरे पास, अड़सठ हजार, यानी सिक्सटी एट थाउजेंड लोग ऐसे हैं जो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं। अब भैया तुम लोगों में से कौन कौन पढ़ता है न्यूज़पेपर, ठीक है ना, क्लियर है बात, I hope इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखो ये मेरे पास डेटा दे रखा है क्या, इन एन एग्जामिनेशन, भाई ग्यारह से चौदह है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन है। देखा in an examination of class twelfth fifty five percent student pass in biology, ठीक है, उसके बाद लिखा हुआ है sixty two percent pass in physics, sixty percent pass in chemistry, twenty five percent pass in physics and biology, thirty percent pass in physics and chemistry, twenty eight percent pass in biology and chemistry and only two percent fail in all the subject, ठीक है ना। भैया अगर टू परसेंट मेरे पास फेल है, फेल की अगर मैं बात करूं, फेल मेरे पास अगर टू परसेंट है तो मेरे पास पास कितने होंगे, मेरे पास होंगे कितने, नाइन्टी एट। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, यहाँ तक बात क्लियर है। क्या लिखा हुआ है, in an examination of twelfth class, ठीक है ना। तो भैया हम बना लेते हैं यहाँ पर तीन सर्कल, है ना। देखो हम ले लेते हैं ना फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ले लेते हैं ना, क्या ले लेते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो। ये मैंने ले लिया फिजिक्स, ये मैंने ले लिया केमिस्ट्री बायो, है ना, मैथ्स क्या, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा क्या लिखा हुआ है, fifty five percent pass in biology, कितने, फिफ्टी फाइव परसेंट, तो ये मेरे पास आ गया फिफ्टी फाइव परसेंट, ठीक है, क्लियर हुई बात। Sixty two percent in physics, sixty two percent मेरे पास किस में है, फिजिक्स में, और sixty percent in chemistry, chemistry में कितने हैं, सिक्सटी। यहाँ तक बात क्लियर है।
Twenty five percent in physics and biology, और कितने, twenty five percent physics and biology, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, यहाँ तक बात क्लियर है। Twenty five percent in physics and biology, thirty percent in physics and chemistry, thirty percent physics and chemistry, ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। Twenty eight percent, twenty eight percent pass in biology and chemistry, twenty eight यहाँ पर आ गया, ठीक है, क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात समझ में आई। Only two percent in fall fail in the all the subject. देखो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, मैंने इसको अगर एक्स कंसीडर कर लिया, क्या कंसीडर कर लिया भाई, एक्स कंसीडर कर लिया, तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा, थर्टी माइनस एक्स, है ना, क्या हो जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा थर्टी माइनस एक्स हो जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स, ठीक है, ये मेरे पास ट्वेंटी एट माइनस, क्लियर हुई बात। अब ये वाली जो वैल्यू है भाई ध्यान देना, ये मेरे पास हो जाएगा सिक्सटी टू परसेंट किसके बराबर हो जाएगा भाई, ध्यान देना, thirty minus x plus x plus twenty five minus x, है ना, बात समझ में आई कि नहीं। ये एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया, पच्चीस, और ये मेरे पास कितना हो गया भाई देखो तीस और बीस पचपन, है ना, पचपन, ठीक है ना, क्या गड़बड़, अच्छा अच्छा अच्छा, हमें ये वाली वैल्यू निकालनी, ये वाली, तो हमने तो इसे तो लिखा ही नहीं, तो हमने इसको ए बोल दिया, बरोबर, ठीक है ना। तो मेरे पास कितना आ गया sixty two percent is equal to मेरे पास कितना आ गया पचपन परसेंट माइनस एक्स प्लस ए, है ना, ध्यान देना। तो अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ए बराबर क्या आ जाएगा मेरे पास, ए बराबर मेरे पास आ जाएगा क्या, sixty two minus fifty five plus x, यही तो आएगा। तो ए बराबर मेरे पास कितना आ गया सेवन प्लस एक्स, कितना आ गया सेवन प्लस एक्स। तो इतनी जो वैल्यू निकल के आ गई मेरे पास कितनी आ गई, सेवन प्लस एक्स आ गई। बात समझ में आई, यहाँ तक बात क्लियर हुई, I hope इतनी बात क्लियर हो गई। इसी तरह यहाँ पर मैं बोलूँगा तो मेरे पास कितना हो गया, इसको मैंने अगर बी बोल दिया तो मेरे पास कितना हो गया तीस और अट्ठाईस मेरे पास कितना हो गया भाई देखो तीस और मेरे पास अट्ठाईस हो गया कितना अट्ठावन, तो मेरे पास कितना हो गया एक्स प्लस टू हो जाएगा भाई, ठीक है ना, क्या हो जाएगा एक्स प्लस टू। ध्यान देना यहाँ पर अगर हम आपसे बात करें तो मेरे पास कितना गया, ये पचपन है, पच्चीस पच्चीस पचास, पचास और पचास पच्चीस पच्चीस पाँच तिरपन दो, तो यहाँ पर भी मेरे पास कितना बन गया एक्स प्लस टू बन गया। बात समझ में आई? नहीं आ रहा है तो एक बार करके देखो ऐसे, इसको हम सी बोल देते हैं। तो ये मेरे पास क्या होता, मेरे पास होता twenty five minus x plus twenty eight minus x plus x is equal to, और यहाँ पे सी भी ले लेते हैं बराबर किसके फिफ्टी पाँच के, है ना। तो ये प्लस ये माइनस कैंसिल आउट हो गया, तो मेरे पास कितना आ गया भाई सी प्लस कितना हो गया आठ पाँच तेरह, फिफ्टी थ्री माइनस एक्स बराबर फिफ्टी फाइव। तो ये इधर जाता तो क्या होता fifty five minus fifty three प्लस एक्स, ठीक है ना, तो टू प्लस एक्स ही बना, ठीक है, क्लियर हुई बात। अब इतनी बात तो आपको क्लियर हो गई कि हमारे पास ये ये है, और आपको ये भी पता है कि इन सबका सम जो है भाई, ये पास का ले रहे हैं हम ना, किसका ले रहे हैं, पास, तो इतने पूरे बच्चे मेरे पास पास हैं और पास मेरे पास कितना है, 98। तो अगर हम इसको लिखना चाहें तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, सेवन प्लस एक्स मैंने लिखा, प्लस मैंने क्या लिखा, two plus x plus two plus x, ठीक है ना। हमने पहले किसको किसको लिख लिया, हमने पहले ओनली ओनली वन को लिख लिया, ये ये ये। अब हम दूसरा कलर ले रहे हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो, तो अब हम ये ये वाला लिख ले रहे हैं, क्या, plus thirty minus x plus twenty five minus x plus twenty eight minus x. Clear हुई बात, हमने इनको भी लिख लिया। अब मेरे पास बचा है केवल एक्स, तो हम इसको भी लिख ही लेते हैं, ठीक है, हमने इसको भी लिख लिया। और ये बराबर किसके होगा हमारे पास, ये बराबर होगा मेरे पास 92%, ठीक है। बात समझ में आएगी नहीं। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये ये कैंसिल आउट, ये माइनस, ये प्लस कैंसिल आउट, ये माइनस, ये प्लस कैंसिल आउट, ठीक है ना, 98 है, सॉरी शक्ति, ठीक है। अब देखो यहाँ मेरे पास कितना आ गया, सात और दो हो गया नौ, नौ दो मेरे पास कितना हो गया ग्यारह, ठीक है ना, ग्यारह है मेरे पास, प्लस तीस और पच्चीस मेरे पास हो गया पचपन, प्लस मेरे पास है अट्ठाईस is equal to plus x is equal to मेरे पास है नाइन्टी एट, ठीक है ना। ग्यारह पच्चीस पचपन हो गया छियासठ और मेरे पास हो गया अट्ठाईस, आठ छः चौदह कैरी कितना होगा एक, ठीक है ना, छः दो आठ एक नौ, नाइन्टी चार हो गया। तो इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये मेरे पास हो गया नाइन्टी फोर प्लस एक्स बराबर आ गया नाइन्टी एट, तो एक्स की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई फोर परसेंट। क्लियर है बात। एक्स की वैल्यू जब मेरे पास फोर परसेंट निकल के आ गई है तो अब देखो यहाँ पर हम सब जगह रख सकते हैं ना, सात चार मेरे पास कितना हो गया ग्यारह परसेंट यहाँ पे आ गया, यहाँ पे चार दो छः परसेंट हो गया, है ना, और ये मेरे पास कितना हो गया छः दो आठ परसेंट हो गया, और, और ये मेरे पास देखो ये जो मेरे पास हो गया चार परसेंट हो गया, है ना भाई, बात समझ में आ रही है ना, ये मेरे पास चार परसेंट हो गया, तीस में से चार गया मेरे पास हो गया छब्बीस, पच्चीस में से चार गया कितना बचा इक्कीस, है ना, और अट्ठाईस में से चार गया कितना बचा चौबीस। तो हमने सारा डेटा निकाल लिया है जो जो हमारे पास डेटा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है what percent of student pass in all the three subjects, ठीक है ना। तो कितने प्रतिशत ऐसे बच्चे हैं जो तीनों के तीनों सब्जेक्ट में पास है भैया, वो कितने हैं, चार प्रतिशत है, यानी कि option number C is correct here. Clear है, आगे बढ़ते हैं। What percent of student pass exactly one subject, exactly one subject की बात हो रही है तो एग्जैक्टली वन सब्जेक्ट में कितने हैं ग्यारह, मेरे पास है आठ, आठ कैसे हो गया ग्यारह, ये चार था ना, चार दो छः होगा, ठीक है ना, तो छः छः बारह, बारह और ग्यारह हो गया मेरे पास तेईस, कितना आ गया मेरे पास तेईस। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। अगला क्वेश्चन है, if the number of student is 360, तो आपके पास क्या हो गया, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू रखिए थर्ड थ्री सिक्सटी, ठीक है। तो वन परसेंट मेरे पास कितना है, थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। How many pass in at least two subject, कम से कम दो, मतलब तीन भी हो सकते हैं, तो कम से कम दो में कितने लोग हैं भैया, देखो <clears throat> कम से कम दो, इक्कीस है ना, चौबीस और मेरे पास छब्बीस, और ये भी तीन भी होगा ना, छः चार दस चार चौदह एक पंद्रह का पाँच, कैरी कितना होगा एक, तीन दूनी छः, दो चार छः एक सात, सेवेंटी फाइव परसेंट। क्या करना है हमें, सेवेंटी फाइव परसेंट निकालना। तो हमारे पास वन परसेंट है इतना, मुझे चाहिए सेवेंटी फाइव परसेंट, तो मैं क्या करूँगा थ्री पॉइंट सिक्स में फाइव से मल्टीप्लाई कर दूंगा, है ना, सेवेंटी फाइव परसेंट है ना, इतनी बात समझ में आई कि नहीं। तो पॉइंट हटाया, नीचे जीरो बटा, दो से काटा अट्ठारह, दो से काटा कितना हो गया पाँच, है ना, दो से काटेंगे कितना बार में जाएगा पंद्रह, है ना, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर होता है, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, कैरी कितना हो गया बारह, पंद्रह एकम बारह, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह और बारह कितना हो गया सत्ताईस, दो सौ सत्तर कितना आ गया option number. If the number of student, ठीक है ना, तो how many possible in at least two subject is two seventy, ठीक है, क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है अगला क्वेश्चन मेरे पास क्या है लिखा है, देखो देखो, what is the ratio of number of student who pass in both physics and chemistry, ठीक है ना, and the who passed both biology and physics but not chemistry, ठीक है ना। तो पहले हम फिजिक्स और केमिस्ट्री में देख लेते हैं टोटल कितने हैं हमारे पास। तो भैया फिजिक्स और केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूँ तो फिजिक्स और केमिस्ट्री में कुल कितने बच्चे हैं, देखो देखो फिजिक्स में मेरे पास कुल कितने हैं, देखो मेरे पास है ग्यारह, मेरे पास है इक्कीस, है ना, और मेरे पास है छब्बीस, और मेरे पास है चार, है ना, ये फिजिक्स में हो जाएंगे। तो भैया मेरे पास कितने हो गए, चार छः चार दस, दो बारह का दो, यानी कितना हो गया एक, दो चार छः, सिक्सटी टू परसेंट सही है। फिजिक्स में मेरे पास सिक्सटी टू है। और क्वेश्चन वैसे क्या था मैं देख, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में मेरे पास कितने हैं साठ, तो मेरे पास कितना हो गया एक सौ बाईस, कितना आ गया एक सौ बाईस, एक सौ बाईस। The ratio number of student both physics and chemistry, physics chemistry में दोनों में पास, ठीक है ना। Number of student both biology and physics, biology and physics but not chemistry, ठीक है ना, biology and physics but not chemistry. Biology में पास हो, बायोलॉजी में ये छः है, biology sorry biology and physics, तो बायोलॉजी और फिजिक्स कहाँ है, बायोलॉजी और फिजिक्स में मेरे पास कितने हैं इक्कीस हैं भाई, कितने हैं बायोलॉजी एंड फिजिक्स मेरे पास है इक्कीस। आ गया भाई, आजा आजा।
क्या लिखा हुआ है, the number of student who pass in both biology and physics but not chemistry. कितना था, 21 था, कुछ गड़बड़ हो रही है लग रहा है। लिखा हुआ है the number of ratio of student who pass in both physics and chemistry. अच्छा both physics and chemistry, total नहीं पूछा है भाई, बोथ फिजिक्स एंड केमिस्ट्री भैया, both and physics, both physics and chemistry में कितने हैं, टोटल 30 हैं। कितने हैं भैया, 30 हैं। कितने हैं, 30 हैं। तो हमने यहाँ पे लिखना है क्या, 30 रेशियो। और यहाँ पर अगर मैं बोलूँ, मेरे से क्या पूछा है, बायोलॉजी एंड फिजिक्स में हूँ बट केमिस्ट्री में ना हूँ। देखो बायोलॉजी ये रही और फिजिक्स ये रही, बट केमिस्ट्री में नहीं, कितना, 21%। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, 30 और 21, तो तीन सत्ते इक्कीस, तीन दहम सात, कितना आ गया, टेन रेशियो सेवन, कितना आ गया, टेन रेशियो सेवन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात, option number B is correct है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। देखो अगला क्वेश्चन आगे लिखा हुआ है, in an examination of in a class of 60 boys, ठीक है ना, एक क्लास है जहां पे 60 बॉय हैं। There are 45 boys who play chess and 30 boys who play carom. If every boy of class plays at least one of the two games, then how many boys uh, play carom? देखो भैया ध्यान देना क्या लिखा है, in a class of 60 boys, ठीक है ना, टोटल बॉयज मेरे पास कितने हैं, 60 हैं, ठीक है ना। In a class of 60 boys there are 45 boys who play chess, ठीक है ना। देखो चेस है और मेरे पास क्या है, कैरम है, ध्यान देना। In a class of 60 students there are 45 boys who play chess, तो 45 चेस प्ले कर रहे हैं, and 30 boys who play carrom. Carrom कितने लोग करते हैं, 30 लोग, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं, ध्यान देना। तो भैया हमने इसको क्या बोल दिया, एक्स बोल दिया, तो भाई ये मेरे पास कितना बचा, 45 माइनस, और ये मेरे पास कितना बचा, 30 माइनस एक्स। टोटल कितने हैं, 60 है। तो हम ये क्या कर लेंगे, 45 minus x plus x plus thirty minus x बराबर कितना है, 60 के। तो ये से ये कैंसिल आउट हो गया, 45 से कितना हो गया, 75 माइनस एक्स बराबर 60। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 60 माइनस 75, यानी एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास, मेरे पास आ गई माइनस का 15, कितना आ गया, एक्स बराबर आ गया 15। एक्स की वैल्यू आ गई 15। तो आपसे पूछा है the how many boys play carrom only, only carrom कितना है, 30 माइनस एक्स, तो 30 माइनस 15 यानी कितना आ गया, 15, कितना आ गया, 15, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर करेक्ट है। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 16, ठीक है ना। व्हाट क्वेश्चन नंबर 16 सेज, लिखा हुआ है, in an examination 50% of candidate failed in English, okay, 40% failed in Hindi and 15% failed in both the subject. The percentage of candidate who passed both the English and Hindi, कोई दिक्कत नहीं, आसान सा है। एक सर्कल ये बना, एक सर्कल मेरे पास ये बना, ठीक है। ध्यान, हमसे बात की गई है इंग्लिश और हिंदी, तो ये मेरे पास है इंग्लिश, मेरे पास क्या है इंग्लिश, और ये मेरे पास क्या है हिंदी, क्या है मेरे पास हिंदी। ध्यान देना, देखा fifty percent of candidate failed in English, तो इंग्लिश में फिफ्टी परसेंट फेल, ठीक है, और फोर्टी परसेंट फेल है हिंदी में, हिंदी में कितने फेल है, फोर्टी परसेंट फेल है, ठीक है, और fifteen percent fail in both the subject, fifteen percent both the में फेल है, तो ये पचास है, ये मेरे पास पंद्रह है, बचेगा कितना पैंतीस परसेंट, ठीक है, ये मेरे पास चालीस है, ये है मेरे पास पंद्रह, बचा कितना पच्चीस, ठीक है ना। वो लिखा हुआ है the percentage of candidate who pass in both the subject, तो भैया देखो फेल कितने हुए टोटल, पचास पच्चीस पचहत्तर, पचहत्तर परसेंट मेरे पास क्या है फेल है। अगर फेल मेरे पास सेवेंटी फाइव परसेंट है तो मेरे पास पास कितने हो जाएंगे, हंड्रेड माइनस सेवेंटी फाइव यानी कि ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। क्लियर हुई बात, कितना आ गया ट्वेंटी फाइव यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात, क्या होगा हमारे पास option number B is correct here. Clear है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है ना। लिखा हुआ है in an examination thirty five student fail in Hindi, forty five student fail in English and twenty percent student fail in both the student, both the subject, ठीक है ना, बोथ द सब्जेक्ट होगा भाई, क्या होगा both the subject. What is the percentage of student passing in both the subject, ठीक है ना। एक एग्जामिनेशन है भैया देखो, ठीक है ना, यहाँ पे मेरे पास क्या है, हिंदी है मेरे पास, इंग्लिश है, तो ये हिंदी लिखा हमने और ये हमने लिख दिया इंग्लिश, ठीक है। क्या लिखा thirty five student failed in the Hindi, तो पैंतीस परसेंट हिंदी में फेल है, ठीक है ना, forty five percent fail in English, English में कितने फेल है, फोर्टी फाइव परसेंट फेल है, and twenty percent fail both the subject, दोनों में ट्वेंटी परसेंट फेल। तो पैंतीस में से अगर हम बीस घटाएंगे तो मेरे पास आ गया पंद्रह, है ना, और पैंतालीस में से बीस गया तो ये मेरे पास हो गया पच्चीस। तो पूछा गया what is the percentage of student pass in the both the subject, तो भैया कितना है बोथ द सब्जेक्ट में बीस परसेंट है, ठीक है ना। अच्छा ये फेल की बात हुई है, अच्छा हमने फेल फेल लिखा है, तो अब देखो पास कितना होगा, ये मेरे पास कितना हो गया पंद्रह बीस हो गया पैंतीस, पैंतीस में पच्चीस जोड़ा हो गया साठ, साठ परसेंट मेरे पास क्या है भैया पास है, भैया साठ परसेंट पास हो रहे हैं ना, है ना, पैंतीस, हाँ साठ परसेंट मेरे पास पास हो रहे हैं, तो मेरे पास फेल कितने हो जाएंगे, मेरे पास फेल हो जाएंगे कितना हंड्रेड माइनस सिक्सटी यानी कितना आ गया चालीस परसेंट। तो नंबर ऑफ फेल स्टूडेंट्स कितने हो गए मेरे पास चालीस परसेंट। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई है। चलो बढ़ेंगे हम अगले, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है मेरे पास, लिखा है A is equals to X such that X is a multiple of seven, B X, X such that X is a multiple of five, X such that X is a multiple of thirty five. तो देखो ये मेरे पास ए है क्या क्या, देखो ए मेरे पास होगा क्या सात, है ना, चौदह, इक्कीस, पैंतीस, है ना, आप बोल सकते हो सत्तर भी बोल सकते हो, आप सतहत्तर भी बोल सकते हो।
और मैं 105 भी बोल सकता हूँ, ठीक है ना, और भी बहुत सारे मल्टीपल्स हैं, बहुत सारे मल्टीपल्स, ठीक है ना, बहुत सारे मल्टीपल्स हैं इसके इन्फिनिटी। यहाँ पे मैं बी की बात करूँगा, मेरे पास कितना हो जाएगा भाई, पाँच हो गया, दस हो गया, मेरे पास पंद्रह हो गया, मेरे पास बीस हो गया, मेरे पास पैंतीस भी होगा, मेरे पास सत्तर भी होगा, मेरे पास कितना होगा चालीस भी होगा, मेरे पास एंड सो ऑन, ठीक है ना, बहुत सारे हो सकते हैं, एक सौ पाँच भी हो सकता है। और सी जो है वो क्या होगा, पैंतीस होगा, सत्तर होगा, एक सौ पाँच होगा एंड सो ऑन, बहुत सारे हो सकता है, ठीक है। देखो हम दो चीज़ें कर सकते हैं, पहले हम ए माइनस बी निकालें और ए इंटरसेक्शन बी निकालें। तो ए माइनस बी अगर मैं निकालूंगा, ठीक है ना, तो ए माइनस बी अगर मैं निकालूंगा तो कॉमन कौन कौन होगा, पैंतीस, एक सौ पाँच एंड सो ऑन। तो बचेगा मेरे के पास केवल seven, fourteen, twenty one and so on, है ना। और अगर मैं यूनियन बी निकालता हूँ, यूनियन सी निकालूँ इसके साथ, तो भैया यूनियन तो नहीं निकालूंगा भाई, यूनियन तो दोनों में कॉमन आ जाएगा तो नल सेट तो बनेगा नहीं, तो ये वाला तो अपने आप सरासर गलत हो गया है। अब ठीक है ना, अब मैं यहाँ पे करूँगा माइनस सी। जब मैं माइनस सी करूँगा तो सी में एलिमेंट मेरे पास क्या है, थ्री, थर्टी फाइव, सेवेंटी, तो भैया नल तो नहीं बनने वाला है, तो सेकंड भी हमारा कट आउट हो गया, ठीक है ना। भैया नल बनेगा कैसे भाई? <coughs> भाई सिंपल चीज़ है, इसके जो एलिमेंट हो गए उसमें एलिमेंट हो गए तो वो गायब होंगे ना, और इसके बचे हुए एलिमेंट तो यहीं पे रखे रहेंगे, और ऐसा कोई कॉमन है नहीं, ठीक है ना, तो ये भी गड़बड़ है, ध्यान देना। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले तो मैं ए इंटरसेक्शन बी निकाल लेता हूँ। ए इंटरसेक्शन में बी निकालूंगा तो कॉमन कौन कौन आएगा भाई, ए इंटरसेक्शन बी में मेरे पास आएगा क्या, मेरे पास आएगा पैंतीस, मेरे पास आएगा सत्तर, मेरे पास आएगा एक सौ पाँच एंड सो ऑन, ठीक है ना। अब इसी के साथ मैं इंटरसेक्शन सी निकालूंगा, तो भाई इंटरसेक्शन सी निकालोगे तो भैया ये तो आएगा ही आएगा, सेम सेम बनेगा लगभग लगभग, तो ये वाला स्टेटमेंट भी गड़बड़ हो गया है। तो बचा कौन सा है, option number D, option number D ही हमारा करेक्ट है, ठीक है ना। आप इसे सॉल्व भी नहीं करेंगे तब भी आपका आंसर सही ही होगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है नहीं? तो हमने क्या किया, अब हम क्या करते हैं, ए इंटरसेक्शन बी हमने निकाल लिया, माइनस सी करेंगे तो सेम सेट है, तो भैया क्या होगा, माइनस आ जाएगा और हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बरोबर, जीरो आ गया मतलब नल आ गया, नल सेट आ गया, तो option number D is correct here. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। लिखा है let S be a set of first ten natural number. S first ten natural number का सेट है, यानी one two three four five six seven eight ten, ठीक है ना। What is the possible number of pairs of A comma B, ठीक है ना, जहां पर ए कॉमा बी बिलोंग्स है किससे, एस से, ठीक है ना, और ए क्या है मतलब इससे, और ए जो है वो कभी भी बी के बराबर नहीं होना चाहिए। Then the product of A B, ठीक है ना, ए बी का प्रोडक्ट जो क्या है बड़ा है बारह से, ठीक है ना, क्या है ए बी का ए बी जो कि बड़ा है बारह से इसका प्रोडक्ट, ठीक है ना, लीव्स रिमाइंडर चार। तो भैया तो सबसे पहले चीज़ तो हम बारह का मल्टीपल लें और इसमें चार जोड़े तो मेरे पास कितना आ गया सोलह, तो पहला ऐसा नंबर है, ठीक है ना। इसी तरह मेरे पास बारह दूनी चौबीस प्लस चार, भाई क्या करना भैया, such that product of A B leaves remainder चार, ठीक है ना। तो भाई ये प्रोडक्ट कितना हो गया अट्ठाईस हो गया। इसी तरह मेरे पास छत्तीस है, छत्तीस में चार जोड़ा मेरे पास कितना गया भाई, चालीस हो गया। इसी तरह मेरे पास अड़तालीस आ गया, अड़तालीस में चार जोड़ा बावन आ गया, ठीक है ना। बात समझ में आई कि नहीं? हमें क्या लेना है, प्रोडक्ट ऑफ ए बी लेना है, जो हमेशा क्या करे वो और बड़ा हो किससे, बारह से बड़ा, और हमेशा रिमाइंडर कितना दे, चार। तो हमने ये ले लिया, ठीक है ना। तो बात को समझना। अब आठ की मैं बात करूंगा तो आठ को मैं क्या लिख सकता हूँ, दो इंटू आठ, है ना। आपसे यही तो पूछा है ना, आपको ए इंटू बी लेना है, ए बी का पेयर लेना है, तो ये दो इंटू आठ हो सकता है या आठ इंटू दो हो सकता है, है ना। चार चौको सोलह तो नहीं ले सकते भाई, बिकॉज ए बराबर बी नहीं है। अट्ठाईस की बात करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, एक पेयर तो हम ये बना सकते हैं, है ना। इसके अलावा कुछ बना सकते हैं। चालीस की बात करें, दस के बराबर होना चाहिए तो दस मतलब दस तक होना चाहिए, दस इंटू चार हो गया या चार इंटू दस हो गया, या आप लिख सकते हैं आठ पच्चीस चालीस या पाँच अट्ठे चालीस, ये मैं बना सकता हूँ। बावन पे आए तो तेरह चौके बावन, तो दस से बड़ा नहीं होना चाहिए, तो यहाँ से पॉसिबल नहीं है। तो भैया कितने पेयर बन गए देखो, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो how many pairs are possible, eight pairs are possible. Clear? I hope इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। कितने पेयर्स पॉसिबल है हमारे पास, टोटल आठ पेयर पॉसिबल है। क्लियर छे? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। कितना आ गया हमारे पास, एट पेयर्स आ गए मेरे पास, और एट पेयर्स हमारे यहाँ पे क्या है, पॉसिबल है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है मेरे पास, ट्वेंटी वन, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है A is equals to this, B is equals to this, then what is the number of elements in A minus B and B minus A, ठीक है ना। तो ध्यान देना, A बराबर है मेरे पास कितना, seven eight comma nine comma ten comma eleven comma twelve, ठीक है। और B जो है वो मेरे पास कितना है, seven comma ten comma fourteen comma fifteen, ठीक है। बात समझ में आएगी नहीं? तो मुझे a माइनस बी निकालना है, तो मैं a माइनस बी कैसे निकालूंगा भाई, देखो मैं माइनस करूंगा तो सात कॉमन है तो सात से सात गया, दस कॉमन है दस से दस गया, और कुछ कॉमन नहीं है, नहीं है, तो हम ऊपर वाली वैल्यू लिखेंगे केवल बची हुई आठ नौ ग्यारह बारह, ठीक है। बात समझ में आई? अब मैं b माइनस ए करूंगा, ठीक है, तो भाई कॉमन कॉमन तो कट गया, नीचे कौन सी वैल्यू बची है, चौदह और पंद्रह, ठीक है। तो भाई इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, चार, इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, दो। कितना आ गया, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात, option number B is correct here. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आ गया, क्या लिखा, let A denote the set of quadrilaterals having two diagonals equal and bisecting each other, ठीक है, ठीक है, बाइसेक्टिंग ईच अदर। चलो ये कई सारे क्वाड्रिलेटरल्स होते हैं। Let B denote the set of quadrilateral having diagonals bisecting each other at 90 degree. तो भैया देखो सिंपल सी चीज़ है, ये जो सेट बी है ये क्या है, सब मतलब अगर मैं बोलूँ सेट बी की बात करूँ तो सेट बी जो होगा वो होगा रोम्बस, और उस वाले में कई सारी चीज़ें आ सकती हैं, ठीक है ना। वहाँ पे रेक्टेंगल हो सकता है, वहाँ पे कंडीशन ऐसी डेवलप की जा सकती है कि वो सारी चीज़ें हो सकती है, रेक्टेंगल भी हो सकता है, स्क्वायर भी हो सकता है, रोम्बस भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन सेकंड कंडीशन में केवल रोम्बस होगा, यानी कि ए यूनियन जो बी है वो किसके बराबर होगा, द सेट ऑफ रोम्बसेस। किसका बराबर होगा, द सेट ऑफ रोम्बसेस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, if A is a non empty subset of E, ठीक है ना, non empty, non empty subset of E, then E union A intersection phi minus A minus phi. तो देखो इसकी अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास होगा A union A intersection phi minus A minus phi. तो ए में से तुम फाई घटाओगे तो भैया क्या आएगा मेरे पास, जल्दी से बताओ। <laughs> ए में से अगर हम फाई घटाएंगे तो मेरे पास आ गया ए, ठीक है ना। और ए यूनियन मतलब ए अगर मैं बोलूँ यहाँ पर ए इंटरसेक्शन फाई जो होगा वो भी मेरे पास क्या होगा भाई, ए हो जाएगा। तो मेरे पास आएगा ए, तो ई है मेरे पास, क्या है, क्या है ई, ई यूनियन ए, मेरे पास क्या है भाई, ई यूनियन ए है। तो <laughs> मेरे पास क्या आ जाएगा भाई, ध्यान देना क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, ठीक है, E union A minus A, ठीक है। तो भैया देना ई यूनियन, तो मेरे पास कितना आ गया, element of A minus A, ठीक है ना। तो भैया इसमें से इसमें माइनस करेंगे तो मेरे पास क्या बचेगा, ई बचेगा। क्या बचेगा, ई बचेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। भैया देखो सिंपल सी चीज़ है, ई है, ई में ए है, ठीक है ना। देखो सिंपल सी चीज़ है, यूनियन ले रहे हैं तो ई के एलिमेंट होंगे और ए के एलिमेंट होंगे, तो ई तो एक ही है, ठीक है ना, नॉन एम्प्टी है। तो ए में से ए माइनस घटाओगे तो केवल किसके एलिमेंट्स बचेंगे, ई के एलिमेंट्स बचेंगे। तो आया मेरे पास केवल क्या, ई। बात को समझो, एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ भाई, ए में से नल सेट घटाओगे तो ए ही बचेगा, ए इंटरसेक्शन मेरे पास क्या है, फाई यानी नल सेट है तो ए ही बचेगा। तो ई यूनियन मेरे पास ए आ गया, तो मतलब यहाँ पे जो भी होगा, अब जो भी यूनियन आएगा उसमें ई के एलिमेंट्स भी होंगे और ए के एलिमेंट्स भी होंगे, है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ई के एलिमेंट्स और ए के एलिमेंट्स साथ में है और यहाँ पे ए के एलिमेंट्स है, तो इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कॉमन कौन सा होगा, ए के एलिमेंट्स कॉमन होंगे, तो ए के एलिमेंट्स कॉमन होंगे तो ए गायब हो जाएगा, तो केवल बचेंगे ई के एलिमेंट्स, मतलब कितना आ गया, ई आ गया। ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हुई बात, आगे बढ़ते हैं, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, लिखा हुआ है out of 105 student taking an examination English and mathematics, ठीक है, 80 student pass in English, 75 student pass in mathematics, 10 student pass fail in both the subject, then how many students fail in only one subject, ठीक है ना। देखो भैया सबसे पहली चीज तो 80% के 80 कितने में पास हुए भाई, इंग्लिश में। टोटल कितने हैं मेरे पास, 105। 80 जो है वह इंग्लिश में पास हुए हैं, तो फेल कितने हुए होंगे भाई, 105 में से 80 घटा दो, हो गया पाँच, दस में से आठ गया कितना बचा? दो। तो हमने बना लिया क्या? हमने बना लिया इंग्लिश और ये हमने बना लिया मैथ्स, है ना। हमने इसको क्या बना लिया? मैथ्स। तो इंग्लिश में मेरे पास जो फेल हुए वो मेरे पास कितने हो गए भाई? पच्चीस, ठीक है। मैथ्स में कितने पास है भैया? पचहत्तर पास है। तो फेल कितने हुए होंगे भैया? तीस हुए होंगे भाई। एक सौ पाँच में से तुम पिछहत्तर घटाओगे तो कितना आ गया? तीस आ गया। और दोनों में कितने फेल हैं? दस जो है वो दोनों में फेल हैं। तो ओवरऑल ये मेरे पास पच्चीस है, पूरा पच्चीस है, ये कितना हो गया? दस, तो ये कितना बचा? पंद्रह। ओवरऑल ये तीस है तो ये दस कितना बचा? बीस बचा। क्लियर है? आपसे क्या पूछा है? How many student fail only in one subject. Only in one subject में कितने फेल है? एक तो ये पंद्रह फेल है और एक तो ये बीस फेल है। तो टोटल कितना आ गया मेरे पास? पंद्रह और बीस, कितना आ गया मेरे पास? पैंतीस आ गया। कितना आ गया? पैंतीस आ गया। यानी कि option number C is correct here. Clear हुई बात? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो। तो चलिए बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, लिखा हुआ है the set of natural number is closed under. ठीक है, तो देखते हैं क्या है। एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। तो भैया नेचुरल नंबर है मेरे पास क्या? One comma two comma three comma four comma five dot dot dot. तो हम एडिशन ले लेते हैं, तो दो प्लस तीन करेंगे तो हमेशा पाँच आएगा, नौ प्लस चार करेंगे तो हमेशा तेरह आएगा, मतलब एडिशन के लिए सही है। सब्ट्रैक्शन की अगर मैं बात करूं तो अगर मैं यहाँ पे दो में से एक घटाऊंगा तो एक आएगा, लेकिन मैं एक में से दो घटाऊंगा तो मेरे पास माइनस वन आएगा, तो सब्ट्रैक्शन के लिए ये जायज़ नहीं है। मल्टीप्लिकेशन की मैं बात करूं तो दो इंटू तीन हमेशा क्या आएगा? छः आएगा। पाँच इंटू ग्यारह हमेशा कितना आएगा? पचपन आएगा। मतलब मल्टीप्लिकेशन के लिए भी ये करेक्ट है। बट डिवीजन की अगर मैं बात करूं तो डिवीजन अगर मैंने बोला नौ बटे दो लिखा हुआ है तो मेरे पास मेरे पास क्या नहीं आएगा? मेरे पास इवन नहीं आएगा। बात समझ में आई कि नहीं? ठीक है, तो भैया ओनली वन एंड थ्री कितना आ गया? ओनली वन एंड थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात? आई होप ये बात क्लियर हो गई होगी। ठीक है, I hope you enjoy the session, आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। ठीक है, तो स्टे ट्यून्ड विद अस, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।